हाँ जी, <clears throat> हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल? हेलो हेलो हेलो, कैसे हैं आप सब? आ जाओ, let's get started. Am I live? एक तू ही भरोसा, एक तू ही सहारा, इस तेरे जहां में नहीं कोई हमारा। हे ईश्वर या अल्लाह, ये पुकार सुन ले, हे ईश्वर या अल्लाह, हे दाता। हम लोग ये स्कूल के ऐसे टाइम ना अटेंडेंस में ऐसे ये वाले गाने गाते थे, राइट? शुरू करें, शुरू करें। तीन घंटे लगेंगे बेटा, आई थिंक साढ़े ग्यारह तक निपट जाएगा, है ना? तीन घंटे लगेगा, थ्री आवर्स, ठीक। इलेवेंथ वाले में मजा आया था? इलेवेंथ वाले में मजा आया था बेटा? हम्म, मजा आया था? <clears throat> चलो ग्रेट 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 ग्रेट। चलो फिर शुरू करते हैं आगाज, है ना? बहुत मेहनत की आप लोगों ने यार, seriously on a serious note बहुत मेहनत की, मतलब इतना बढ़िया से अच्छे से आपने पढ़ाई की है, मतलब I am so proud of you. Result देखो होना नहीं होना सब वो तो ठीक है, बट अभी कुछ दिनों में आपने बहुत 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 मेहनत की, विच इज वेरी नाइस, है ना? ठीक है, चलो आओ आओ, चलो शुरू करें। नए हो इस चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। कल कुछ नहीं पढ़ना है तुमको, कल बिल्कुल शांति से जितने पढ़े हो उतने, कोई लाइव क्लास नहीं होगी कल, कल कुछ नहीं पढ़ाया जाएगा। आज बस रात में आप पढ़ लीजिए और पीडीएफ इसका टेलीग्राम पे डाउनलोड कर लेना, और उसके बाद कल सिर्फ ये चिंटू नोट्स रिवाइज करके आपको चले जाना है, and you are good to go. लोस नहीं, लोड नहीं लेना है बेटा, दिस इज द समझो फिनाले फॉर योर है ना, लास्ट क्लास 2022 की लास्ट क्लास, राइट? चलो हम नादान हम तो मालिक क्यों दी हमें सजा। चलो आओ शुरू करते हैं। हाँ जी, हजार क्वेश्चन भी रिवाइज कर लो, उसका पीडीएफ है तो उसको कर लेना, हजार क्वेश्चन रिवाइज। देखो ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है कल, एकदम चिल मोड पे रहना है, ठीक है? मस्त एकदम मूवी भी देखो, बढ़िया बढ़िया मूवी हम सजेस्ट कर लेंगे कल, ठीक है? एकदम चिल मोड पे रहना है, आंख को सुकून देना, टाइम पे उठना, टाइम पे सोना, दिन में मत सोना कल, ये बता दिए, ठीक है? स्ट्रेस में कल आके दिन में मत सोना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा, है ना? चलो अभी तक कैसा रहा सफर हम लोग का साथ, कैसा रहा सफर, मजा आया पूरे साल मेरे से पढ़ के, कैसा रहा मेरी टीम के साथ पढ़ के, ऑल गुड?
चलो आप मुंबई आ रहे हो बेटा, हम मुंबई आएंगे उसके बाद कटोरा लेके आएंगे, ठीक है। शिरडी वाले साईं बाबा, वही होगा मेरा मुंबई में, है ना, रेलवे स्टेशन पे। चलो चलो let's say let's get started, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दो अगर नहीं किया अभी तक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एंड वी आर रेडी। चलो चलो शुरू करें आप, हो गया हो गया टाइम पास बहुत ज्यादा। देखो यार थोड़ा हम ड्रामा करते हैं, तुम देखोगे पूरे साल हम कभी ड्रामा नहीं करते हैं, ठीक है। लास्ट के अभी टाइम पे हमको पता है तुम लोग का क्या मेंटल स्टेज आता है, थोड़ा हम ड्रामा करते हैं। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ओले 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 ओले, we will badly miss you. अरे मिस क्यों करना भाई, हम यहीं हैं, कहीं मर थोड़ी रहे हैं। चलो तो हमने कर लिया। अच्छा ठीक है, देख लो आ, जो 2023 वाले तुम्हारे भाई बंधु उनको बता देना कि आनंद सर बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, ठीक है। तो अगर मेरा बैच है अभी यहाँ पे एनरोल कर लेना अगर नहीं किए हो तो, ठीक है। अगर जो तुम्हारे भाई बंधु होंगे इस नंबर पे फ़ोन कर लेगा अगर कोई दिक्कत है, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेगा, ठीक है। चलो और शुरू करते हैं। ला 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 ला, बहुत पढ़ा दिया यार मजाक मजाक में, देखो 22 चैप्टर निपटा दिए, है ना। चलो ला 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 ला, चलो आ जाओ, आते हैं आगे बात करते हैं। reproduction इन organism, है ना। कितना पेज हो गया था? 88 पेज हो गया था। चलो और अब बचा है लगभग 50-60 पेज, है ना। 3 घंटे में निपटा देंगे अभी, एकदम रॉकेट स्पीड से चलेंगे। चलो आ जाओ। अर्थवर्म फ्रॉग नहीं आएगा बेटा, सर जब बोल देते बात तो मान लेना चाहिए, ऐसा क्या लोड लेना है ना। तो बढ़िया तुम्हारा मास्टर है, सब बता देता है तुमको, फिर भी तुम नहीं मानते। चलो reproduction organism क्या, period of birth to natural death of an organism represents its life span, ठीक है। Reproduction is the continuity of species from generation after generation, continuity of species generation after generation. कैसा होता है भैया? Type of reproduction, asexual reproduction होता है और sexual reproduction हो सकता है। एसेक्सुअल reproduction मतलब क्या होता है बेटा? अगर single individual is capable of producing offspring तो एसेक्सुअल reproduction है, ठीक है। The offspring is identical to one another and exact copies of the parent, ठीक है। तो इसके लिए हम एक टर्म भी यूज करते हैं, that is called term clone. Term clone is used to describe genetically और morphologically similar individual. Term clone is used to derive genetically और मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर इंडिविजुअल, ठीक है। It is common among single cell organism, it is common among single cell organisms, ठीक है। टाइप्स ऑफ एसेक्सुअल reproduction क्या आ गया तुम्हारा? पहला बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन मतलब क्या होता है? एक से दो डिवाइड कर देगा तो बाइनरी फिजन। अलग अलग तरह का होता है, ए प्लानर एमीबा, फिर ट्रांसवर्स पैरामीशियम और लॉन्गिट्यूडनल यूग्लीना, ठीक है। उसके बाद आ गया बडिंग। बडिंग क्या हो गया बेटा? बडिंग तुम्हारा क्या हो गया कि एक बड बना और उसके बाद बड से नया organism बन गया, तो तुम्हारा हाइड्रा और ईस्ट बडिंग का एग्जाम्पल हो गया। कोनिडिया का एग्जाम्पल हो गया पेनिसिलियम, गेम्यूल्स, स्पंज और जूस्पोर तुम्हारा, ठीक है, जूस्पोर तुम्हारा माइक्रोस्कोपिक मोटाइल स्पोर है, क्लमाइडोमोनास में तुम्हारा जूस्पोर हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा gemmule is an example of endogenous budding और हाइड्रा और yeast is an example of exogenous budding, ठीक है। Gemmule is an example of endogenous budding और hydra and yeast is an example of exogenous budding, ठीक है। अच्छा, वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की बात करेंगे। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में क्या हो गया? रनर, ग्रास, दूब, ग्रास तुम्हारा, तो ये रनर हो गया, ठीक है। Rhizome, banana and ginger, sucker, mint. याद रखिएगा बनाना सकर में नहीं आएगा इसमें, reproduction में बनाना राइजोम में आएगा, ठीक है। Tuber, potato, offset, water hyacinth, bulbil, agave, all are capable of giving rise to new offspring, ठीक है। ब्रायोफिलम में लीफ मार्जिन होता है। वाटर hyacinth ऑफसेट है, it is an invasive weed that drains oxygen from water and leads to death of fishes, ठीक है। तो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में इतना आ गया, ठीक है। ये नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन की है, ठीक है। आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में आ जाएगा cutting, layering and grafting. Artificial vegetative propagation में आ गया cutting, layering and grafting. Sexual reproduction में क्या हो गया? It involves fusion of a male and female gamete, involves fusion of male and female gamete to form zygote which develops into new organism, ठीक है, which develop into new organism, ठीक है। तो याद रखिएगा एक और चीज यहां पे याद रखिए, क्या पहला हो गया तुम्हारा कौन कौन सा फेज आ गया sexual reproduction का? पहला फेज आ गया जिसको हम कहते हैं जुवेनाइल फेज। जुवेनाइल फेज मतलब जहां पे वेजिटेटिव फेज है, सेल ग्रो, organism ग्रो कर रहा है, ठीक है, and it can not reproduce sexually. दूसरा आता है रिप्रोडक्टिव फेज। रिप्रोडक्टिव फेज मतलब क्या हुआ कि एंड ऑफ जुवेनाइल फेज, जहां पे रिप्रोडक्टिव मैच्योरिटी आती है उसको रिप्रोडक्टिव फेज कहते हैं, ठीक है। बैम्बू जैसे साल में एक ही बार फ्लावर करता है, पचास से साल सौ साल के बाद। स्ट्रॉबिलैंथिस कुंथियाना बारह साल में एक बार फ्लावर करता है। ये दोनों मोनोकार्पिक है, ठीक है, मतलब flower once in their life time, ये दोनों मोनोकार्पिक है, ठीक है। और तुम्हारा मैंगो वैंगो जो है वो पॉलीकार्पिक है, जो सीजनल होता है, ठीक है। तो ये रिप्रोडक्टिव फेज आ गया, ठीक।
तीसरा होता है senescence phase, end of reproductive phase को सेनेसेंस फेज कहते हैं। और उसके बाद चौथा होता है डेथ, आदमी मर गया, टैब बोल गया, खत्म, टाटा बाय बाय, ठीक है। प्लेसेंटल मैमल्स तुम्हारा नॉन प्राइमेट्स में आ गया क्या, ईस्टर साइकिल, जिसमें काउ शीप वगैरह हो गया, ठीक है, ये सीजनल ब्रीडर होते हैं। प्राइमेट्स में आ गया मेंस्ट्रुअल साइकिल, ये तुम्हारा हमेशा रेडी रहते हैं, तुम एकदम देखो एक चौबीस घंटे रेडी रहते हो ना, अभी करा दो बस, है ना। बट कुत्ते को बोलोगे, टॉबी को बोलोगे नहीं, टॉबी भी हमेशा ही रेडी रहता है। मतलब ऐसे दूसरे कुत्ते का एग्जाम्पल लेते हैं तो उसका सीजन है तभी उसका मूड करेगा, नहीं तो उसका मूड नहीं करेगा, ये चीज ध्यान रखना आपको, ठीक है। चलिए organism देखो कैसा होता है, यूनिसेक्सुअल, डायसियस, बाइसेक्सुअल, मोनोशियस। तो प्लांट में तुम्हारा यूनिसेक्सुअल में मेज, कैस्टर, ठीक है। अब ये तुम्हारा डायसियस में नहीं आएगा, ये बाइसेक्सुअल में आएगा, कुकुरबिट्स, कारा और पाइनस। ये क्यों लिखा है, ये मेरी टीम ने गड़बड़ कर दिया, ठीक है। ये तुम्हारा मोनोशियस का एग्जाम्पल होगा, ये उल्टा कर दिया मेरी टीम ने, ठीक है। बाइसेक्सुअल या मोनोशियस में यहाँ पे उल्टा कर दिया। कोकोनट, पपाया और डेट पाम यहाँ पे होगा, ठीक है। टीम ने गड़बड़ कर दिया, काटो इसको। देखो पपाया, डेट पाम, ठीक है, ये तुम्हारा मोनोशियस है। यहां पे आ गया बाइसेक्सुअल प्लांट में, यहां पे तुम्हारा आ जाएगा कोकोनट और कुकुरबिट्स, ठीक है, ये तुम्हारा मोनोशियस में आ जाएगा, ये तुम्हारा मोनोशियस में आएगा, ठीक है। चलिए एनिमल्स में earthworm, leech, tapeworm, sponge. Plants में rose, China, China rose, lily, ठीक है। एनिमल्स में हर्माफ्रोडाइट में तुम्हारा, हर्माफ्रोडाइट में कॉकरोच डाल दिया, बताओ यार, उल्टा कर दिया, ये पूरा उल्टा कर दिया। ये मोनोशियस होगा, ये डायसियस होगा, क्या किया है, पूरा कचरा ही कर दिया इसको। इसको काट दो, इसको काट दो पूरा, ठीक है, ये इन्होंने पूरा ही गलत लिख दिया, इसको काटो पूरा, ठीक है, लिखवा देते हैं इसको, लिखवा देते हैं, पूरा काट गलत है, ठीक है। देखो मोनोशियस प्लांट लिख लो, ठीक है, क्या होगा तुम्हारा, कोकोनट, कुकुरबिट्स, ठीक है। डायसियस प्लांट पपाया और डेट पाम, ठीक है, इसको काट देना, इसको काट देना, ठीक है। अच्छा, एनिमल में यूनिसेक्सुअल में कॉकरोच आ जाएगा और बाइसेक्सुअल में अर्थवॉर्म और लीच आ जाएगा, अर्थवर्म और लीच आ जाएगा, ठीक है। हाँ, अरे वो उल्टा कर दिया बेटा, छोड़ दो ना। हम्म, कारा भी मोनोशियस है, ठीक है, कारा भी मोनोशियस है, मर्चेंटिया डायसियस है, ठीक है, लिख लो यहाँ पे मोनोशियस में तुम्हारा कारा आ जाएगा और डायसियस में तुम्हारा मर्चेंटिया आ जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलो आओ आओ, अब देखो, अब देखो क्या उसके बाद अगला इवेंट्स इन sexual reproduction, क्या प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स क्या होता है, गैमेटोजेनेसिस, process of formation of gametes, gametes are haploid, ठीक है, two gametes are morphologically similar तो आइसोगैमेट्स, अगर अलग अलग तरह के हैं तो हेटेरोगैमेट्स। आइसोगैमेट्स का एग्जांपल तुम्हारा क्लेमाइडोमोनास हो जाएगा या तुम्हारा क्या आएगा क्लैडोफोरा, ठीक है। हेटेरोगैमेट्स का एग्जांपल तुम्हारा फ्यूकस और इंसान आ जाएगा, ठीक है। फिर आ गया फर्टिलाइजेशन इवेंट्स, क्या हुआ, syngamy, fusion of male and female gamete is called syngamy, इसमें बनता है zygote, zygote is always diploid, it is always diploid and it is the connecting link between two generation, it is the connecting link between two generation, it is the connecting link between two generation, ठीक है, ठीक है। तो male and female gametes are physically brought together to facilitate fusion, ठीक। दो तरह का फर्टिलाइजेशन हो सकता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन बॉडी के बाहर हो रहा है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन बॉडी के अंदर हो रहा है, ठीक है। तो most of the aquatic organism and amphibian external होता है, reptiles, birds, mammals, bryophyte etcetera में इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। Production of organism without fertilization is called parthenogenesis, ठीक है। इसमें हनी एग्जांपल हो जाएगा, हनी बी, है ना, हनी बी ड्रोन्स आ जाएगा एग्जांपल इसका, और इसका एग्जांपल आ जाएगा तुम्हारा लेसेरा सेक्सिकोला अमेरिकाना एक आता है, ठीक है। पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट में आ गया तुम्हारा zygote, zygote is the product of fertilization of a single cell, ठीक है। क्या बना इससे, ये तुम्हारा हमेशा डिप्लॉयड होगा, हमेशा डिप्लॉयड होगा, हमेशा डिप्लॉयड होगा, ठीक है। एम्ब्रियोजेनेसिस क्या हुआ, zygote undergo cell division and differentiate leading to formation of embryo, ठीक है। ओवीपेरस, अगर एग प्रोड्यूस कर रहा है तो ओवीपेरस, अगर एग प्रोड्यूस नहीं कर रहा तो विविपेरस है, एग प्रोड्यूस करना है तो विविपेरस है, ठीक है। जाइगोट मोर्टल होगा, हम ऑब्वियसली मोर्टल होगा, जाइगोट को बाहर निकाल दोगे तो मर जाएगा, इसमें तो मोर्टल तो होगा, इसमें क्या दिक्कत है, हाँ कोई लोड इसका है तो ये चलो तुम्हारा रिप्रोडक्शन organism खत्म हो गया, ठीक। चलो sexual reproduction flowering plant अच्छा चैप्टर है, इससे एक या दो सवाल आता है, खास करके एम्ब्रियो सैक डेवलपमेंट पे सवाल आता है, ठीक है। Androecium, wall of stamen male reproductive organ का, long and slender stalk called filament, याद रखिएगा एंथर डायथिकस, बाइलोब्ड और टेट्राड होता है। एंथर डायथिकस, बाइलोब्ड और टेट्राड होता है, और इसके अंदर माइक्रोस्पोरेंजिया होता है जिसमें माइक्रोस्पोर होते हैं, ठीक है। स्ट्रक्चर देखोगे माइक्रोस्पोरेंजिया का तो चार लेयर हो गया, epidermis, endothecium, middle layer and tapetum. Epidermis, endothecium, middle layer and tapetum. पहला तीन लेयर तुम्हारा क्या करता है, प्रोटेक्शन का काम करता है। इनर मोस्ट लेयर क्या करता है, तुम्हारा न्यूट्रिशन देता है पॉलन ग्रेन को। स्पोरोजिनस टिश्यू से बनता है क्या, microspore mother cell. Microspore mother cell बनता है माइक्रोस्पोर टेट्राड, माइक्रोस्पोर टेट्राड से बनता है माइक्रोस्पोर या पॉलन ग्रेन। माइक्रोस्पोर टेट्राड से बनता है माइक्रोस्पोर या पॉलन ग्रेन। माइक्रोस्पोर टेट्राड से बनता है माइक्रोस्पोर या पॉलन ग्रेन, ठीक है। पॉलन ग्रेन की बात करोगे डबल लेयर्ड होता है। पहला लेयर जो है एक्साइन है, exine made up of sporopollenin. कहीं कहीं तुम्हारा स्पोरोपोलिन एब्सेंट होता है, जहां से पॉलन ट्यूब जर्मिनेट करता है उसको जर्म पोर कहते हैं। इनर वॉल को इंटाइन कहते हैं, it is made up of cellulose and pectin, ठीक है। Pollen grain contains two cells, vegetative cell जो बड़ा होता है एंड एबंडेंट फूड रिजर्व होता है, जनरेटिव सेल जो छोटा होता है और spindle shape with dense cytoplasm and nucleus, ठीक है। In 60% of the angiosperm pollen grains are set up at two cell stage, बाकी में थ्री सेल स्टेज में होता है, ठीक है। राइस और वीट में पॉलन का वाइबिलिटी 30 मिनट का होता है, रोजेसी लेग्यूमिनेसी में कुछ महीनों के लिए होता है। और पॉलन को हम सेव कर सकते हैं कहां, माइनस वन नाइनटी सिक्स डिग्री सेल्सियस पे लिक्विड नाइट्रोजन में। लिक्विड नाइट्रोजन में क्या कहते हैं इसको, इसको हम कहते हैं क्रायो प्रिजर्वेशन, इसको हम कहते हैं क्रायो प्रिजर्वेशन, ठीक है। Pollen grain of many species cause allergy, जैसे तुम्हारा एग्जांपल आ गया इसका पार्थेनियम, एग्जांपल आ गया पार्थेनियम, ठीक है। Pollen grains are rich in supplement and are used as food supplement, ठीक है। गाइनोशियम रिप्रेजेंट करता है female reproductive part of the plant. तीन पार्ट है, stigma, style, ovary. Inside ovary ovarian cavity है, ठीक है, जिसके अंदर होगा ओव्यूल या इसको हम मेगास्पोरेंजियम कहेंगे, ठीक है। It is attached to a stalk by funicle. Hilum junction है बिटवीन ओवरी एंड फ्यूनिकल। इसका दो प्रोटेक्शन है, आउटर इंटेग्यूमेंट, इनर इंटेग्यूमेंट, ठीक है। एट द टिप एक ओपनिंग है जिसको माइक्रोपाइल कहते हैं और नीचे वाले एंड को हम चलाजल एंड कहते हैं, ठीक है। इसके पास सेल्स हैं न्यूसेलस जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। Formation of megaspore from megaspore mother cell is called megasporogenesis. और ये जो डेवलपमेंट होता है वो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट होता है, क्योंकि एक ही मेगास्पोर टेट्राड में से एक ही ग्रो करता है। Only one megaspore becomes functional and three degenerate. तो functional megaspore develops into female gametophyte या एम्ब्रियो सैक कहते हैं, और इसको हम मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट कहते हैं। इसको हम मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट करते हैं।
ठीक है। Sequential mitotic nuclear division results in 8 nuclear stage. तो 7 सेल 8 न्यूक्लियर स्ट्रक्चर एम्ब्रियो सैक का बनता है, जिसमें क्या क्या है, जिसमें क्या है, एग अपैरेटस है। एग अपैरेटस मतलब दो सिनर्जिड एक एग सेल, ठीक है। सिनर्जिड के पास स्पेशल सेलुलर थिकनिंग है जो फिलीफॉर्म अपैरेटस बनता है, जो गाइड करता है पॉलन ट्यूब को। चैलाजल एंड पे 3 सेल है जो एंटीपोडल सेल्स कहते हैं, और सेंट्रल सेल के पास 2 पोलर न्यूक्लियाई होता है। तो 8 न्यूक्लिएट 7 सेल स्टेज होता है एम्ब्रियो सैक का, इस पे सवाल आया होता है। 8 न्यूक्लिएट 7 सेल स्टेज होता है एम्ब्रियो सैक का, इस पे सवाल आया हुआ था, ठीक है। Pollination, transfer of pollen grain from anther to stigma is called pollination. तो किस किस तरह का होता है? Autogamy, transfer of pollen grain from anther to stigma of the same flower. Geitonogamy, transfer of pollen grain from anther to stigma of another flower of the same plant. Xenogamy, transfer of pollen grain from anther to stigma to different plant. तो डिफरेंट प्लांट में है तो जीनोगैमी, सेम पे है तो ऑटोगैमी, और सेम प्लांट डिफरेंट फ्लावर पे है तो जिटनोगैमी। तो पहला दो टेक्निकली सेल्फ पॉलिनेशन है, आखिरी वाला जो है क्रॉस पॉलिनेशन है। तो ऑटोगैमी किसमें होता है? वायला, ऑक्सैलिस एंड कॉमेलिना। तो इसमें दो तरह के फ्लावर होते हैं, कैस्मोगैमस फ्लावर जो ओपन होते हैं और क्लिस्टोगैमस फ्लावर जो ओपन नहीं होते। जो ओपन नहीं हो रहे हैं वो सिर्फ ऑटोगैमी शो करते हैं, जो ओपन हो रहे हैं वो ऑटोगैमी और जिटनोगैमी दोनों शो कर सकते हैं, ठीक है। Continued self pollination results in inbreeding depression, यहां भी बिल्कुल। तो उसके लिए हम डिस्करेज करते हैं सेल्फ पॉलिनेशन को और इनकरेज करते हैं क्रॉस पॉलिनेशन को। कैसे? बाय आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस। क्या क्या आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस है? Anther and stigma are placed at different position. अब भाई लड़की लंबी है, लौंडा नीचे है, कहां से आएगा? दूसरा आपस में सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी होता है, और तीसरा प्रोडक्शन ऑफ यूनिसेक्सुअल फ्लावर। तो ये आउटब्रीडिंग डिवाइसेस है, ठीक है। चलिए अब आते हैं agents of pollination. Abiotic agent में आ गया तुम्हारा wind, that is anemophily, maize और ग्रास मोनोकॉट में ज्यादा तो होगा। वाटर में हाइड्रोफिली, हाइड्रिला, वेलिसनेरिया, जोस्टेरा। याद रखिएगा वाटर लिली और वाटर हियासिंथ तो विंड और इंसेक्ट पॉलिनेटेड है, वाटर पॉलिनेटेड नहीं होते, ठीक है। एनिमल में तुम्हारा इंसेक्ट आ गया, ठीक है, एमॉर्फोफेलस और yucca plant. Amorphophallus tallest flower है, युक्का प्लांट मॉथ के साथ रहता है, ठीक है। अब देखो क्या हो गया, एयर विंड पॉलिनेटेड के लिए well expose stamen, large feathery stigma. Water pollinated के लिए वाटर डाल दो, विंड डाल दो, ठीक है। क्या होता है कि म्यूसिलेजिनस कोटिंग होता है, याद रखिएगा सबसे कम स्पीसीज वाटर पॉलिनेटेड होती है, ठीक है। बाकी फिर एनिमल पॉलिनेटेड वाले में ये आ गया या इंसेक्ट पॉलिनेटेड वाले में ये आ गया, ठीक है, ठीक है। Insect pollinated flower large, colourful, fragrant and rich in nectar, ठीक है। कभी कभी relationship between moth and yucca plant, ये सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, दोनों एक दूसरे के लाइफ साइकिल पर डिपेंड करते हैं, ठीक है।
पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन पे आते हैं भाई, अपना पॉलन अपने पिस्टल को पहचान लेता है, किसी और के पॉलन ट्यूब के जर्मिनेशन नहीं करने देता। तो क्या करता है पिस्टल? पिस्टल का जो स्टिग्मा है वो अपने पॉलन ट्यूब को जर्मिनेट कराता है, किसी और के पॉलन ट्यूब को जर्मिनेट नहीं करता वाया केमिकल रिएक्शन, जिसको पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन कहते हैं, ठीक है। आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन की बात करेंगे तो क्या होता है आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कैसे करते हैं? हमको अगर मान लो किसी का हाइब्रिडाइजेशन कराना है तो उसको आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं। कैसे? बाइसेक्सुअल फ्लावर में पहले इमेस्कुलेशन करेंगे, बैगिंग करेंगे, फिर उसके बाद डिजायर्ड पॉलन डालेंगे और फिर रीबैगिंग करेंगे। यूनिसेक्सुअल फ्लावर में सिर्फ बैगिंग करना है भैया, है ना, और फिर डिजायर्ड पॉलन डाल के काम कर देंगे। यूनिसेक्सुअल में क्योंकि इमेस्कुलेशन का जरूरत नहीं है, क्योंकि मेल फ्लावर तो है ही नहीं, ठीक है। Double fertilization, fusion of two male gametes, क्या होता है कि जो दो सेल स्टेज में पॉलन ग्रेन था वो तीन सेल स्टेज में डिवाइड कर जाता है, और जिसमें दो मेल गैमेट होता है। एक मेल गैमेट घुसता है तुम्हारा एक सेल के साथ और बनाता है जाइगोट, और दूसरा मेल गैमेट तुम्हारा फ्यूज हो जाता है सेंट्रल न्यूक्लियस के सेल के साथ, पोलर न्यूक्लियाई के साथ, और ट्रिपल फ्यूजन कराता है। तो इसको हम डबल फर्टिलाइजेशन ट्रिपल फ्यूजन कहते हैं, ठीक है। तो इससे एंडोस्पर्म बनेगा और इससे तुम्हारा जाइगोट बनेगा। तो primary endosperm cells develops into endosperm and zygote develops into embryo, ठीक है। इसको डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं, जो नवाशीन ने डिस्कवर किया था। Endosperm development, endospermic development precedes embryonic development, obviously खाना चाहिए, ठीक है। Cells are filled with reserve food material, बिल्कुल। Primary endosperm nucleus undergoes nuclear division, तो दो तरह का हो सकता है, कोकोनट वाटर जो है वो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन शो करता है तो न्यूक्लियर एंडोस्पर्म शो करता है, और जो व्हाइट कर्नल ऑफ कोकोनट है वो सेल्यूलर एंडोस्पर्म शो करते हैं। व्हाइट कर्नल ऑफ कोकोनट जो है वो सेल्यूलर एंडोस्पर्म शो करते हैं, ठीक है। चलो चलो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में आओगे तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट क्या हुआ भैया, सेम होता है बोथ मोनोकॉट एंड डाइकॉट में। तो याद रखिएगा मोनोकॉट एंडोस्पर्मिक होते हैं, तुम्हारा डाइकॉट नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं, ठीक है। उसके बाद ओव्यूल से सीड बनता है, ठीक है, और ओवरी से फ्रूट बनता है, ठीक है। तो अब देखो एंडोस्पर्मिक सीड जहां पे एंडोस्पर्म बच गया, नॉन एंडोस्पर्मिक सीड जहां पे एंडोस्पर्म नहीं बचा, ठीक है। तो क्या हुआ, नॉन एल्ब्यूमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक, एल्ब्यूमिनस या एंडोस्पर्मिक। इसका एग्जांपल एक देख लेना कि ऑर्किड, ऑर्किड तुम्हारा नॉन एंडोस्पर्मिक में आता है, ठीक है। ऑर्किड तुम्हारा मोनोकॉट है बट नॉन एंडोस्पर्मिक सीड में आता है, पिछली बार भी हमने करा दिया था, ठीक है, बहुत बढ़िया, पिछली बार भी हमने करा दिया था। Ovary develops into fruit, outer covering pericarp है, ठीक है। फ्रूट में भी फ्लेशी, ठीक है, और कभी कभी तुम्हारा मतलब फाइब्रस भी हो सकता है, ठीक है। एप्पल स्ट्रॉबेरी कैशू में थैलेमस से फ्रूट बन रहा है तो इसको हम फॉल्स फ्रूट कहते हैं। अगर ओवरी से बन रहा है ट्रू फ्रूट, किसी और से बन रहा है तो false fruit. Production of fruit without fertilization is called parthenocarpic fruit, banana हो गया एग्जांपल, ठीक है। Embryo is made up of embryonal axis, दो कॉटिलिडन होते हैं ग्राम और पी में, ठीक है। अगर एक कॉटिलिडन है तो तुम्हारा मोनोकॉट है, ठीक है।
Epicotyl portion of embryonal axis above the cotyledon, ठीक है, पोर्शन बिलो हाइपोकोटाइल, ठीक है। इन सम सीड परसिस्टेंट न्यूक्लियस रहता है जिसको पेरिस्पर्म कहते हैं, example black pepper and beet. Persistent nucellus is called perisperm, example black pepper and beet, ठीक है। ओल्डेस्ट सीड 10,000 साल पुराना लुपिनस आर्टिकस आर्टिक टुंड्रा में, 2000 साल पुराना Phoenix dactylifera date palm near the Dead Sea. अगर एक से ज्यादा एम्ब्रियो है तो polyembryony, example citrus and mango. एक से ज्यादा एम्ब्रियो है तो polyembryony, example citrus and mango. कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? प्लॉइडी बेटा डिप्लॉइड होता है, देखो zygote two N, endosperm three N, microspore N, embryo sac N, aleurone layer three N. ठीक है मालिक, ठीक है मालिक, चल हो गया दो डन, टू डन। कितने देर में हुआ दो? 25 मिनट में दो क्वेश्चन, दो चैप्टर कर लिए। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े मालिक। चल human reproduction, एपोमिक्सिस वही हो गया, production of seed without fertilization is apomixis, sorry production of seed without fertilization क्या हो गया? एपो। ऑलमोस्ट हम लोग पूरा ही रिवाइज कर ले रहे हैं एक बार ना। परसिस्टेंट न्यूक्लियस तुम्हारा पेरिस्पर्म, ठीक है। चल human reproduction, male reproductive system क्या हुआ भैया? तो देखो primary sex organ testis, female में ओवरी, एक्सेसरी में rete testis, vasa efferentia, epididymis, vas deferens, यहाँ पे ओविडक्ट, एक्सटर्नल जेनिटलिया यहाँ पेनिस है, mons pubis, labia majora, labia minora और हाइमिन और क्लाइटोरिस, ठीक है। एक्सेसरी ग्लैंड में सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट और बल्बोयूरेथ्रल, इसका भी बार्थोलिन ग्लैंड आ जाएगा, यहाँ पे अगर डाल दोगे तो बार्थोलिन ग्लैंड आ जाएगा, ठीक है। चलो तो testis situated outside the abdominal cavity within the scrotum, scrotum temperature maintain करता है 2 से 2.5 डिग्री सेल्सियस कम, ठीक है। टेस्टिस में टेस्टिकुलर लॉब्यूल्स होते हैं कितने? 250 कंपार्टमेंट। हर टेस्टिकुलर लॉब्यूल में 1 से 3 हाईली कॉइल्ड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होता है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में मेल जर्म सेल, स्पर्मेटोगोनिया हो गया जो, और सर्टोली सेल्स होते हैं जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। इन दोनों के बीच में इंटरस्टिशियल सेल होते हैं जो लेडिग सेल हो गया, लेडिग सेल सिक्रीट करता है male hormone androgen, Leydig cell secrete करता है मेल हार्मोन एंड्रोजन, ठीक है। एक्सेसरी डक्ट की बात करोगे, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस से वासा एफरेंशिया, वासा एफरेंशिया से एपिडाइडमिस, एपिडाइडमिस से वास डिफरेंस और वास डिफरेंस से फिर इजैकुलेटरी डक्ट में निकल गया, इजैकुलेटरी डक्ट से फिर पीनिस में निकल जाएगा, ठीक है।
ठीक है। पीनिस स्पेशल टिश्यू का बना होता है, कॉर्पस स्पॉन्जियोसम और कॉर्पस कैविनोसम का बना होता है, ठीक है। ग्लैंस पेनिस जो आउटर बल्ज पार्ट है, it is covered by foreskin और प्रीप्यूस, जो कट जाता है कुछ रिलीजन में उसको हम सर्कमसीजन कहते हैं। याद रखिएगा, erection of penis is a parasympathetic activity and ejaculation is a sympathetic activity. Erection of penis is a parasympathetic activity, ejaculation is a sympathetic activity, ठीक है। एक्सेसरी ग्लैंड में कौन कौन सा आ गया? बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड हेल्प करता है लुब्रिकेशन ऑफ पीनिस, पेयर्ड होता है। सेमिनल वेसाइकल पेयर्ड होता है। सेमिनल वेसाइकल क्या सिक्रीट करता है? सेमिनल वेसाइकल सिक्रीट करता है सेमिनल प्लाज्मा, और प्रोस्टेट ग्लैंड सिक्रीट करता है प्रोस्टाग्लैंडिन। प्रोस्टेट ग्लैंड अनपेयर्ड होता है, लिख लो, प्रोस्टेट ग्लैंड सिंगल होता है, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड पेयर्ड होता है और सेमिनल वेसाइकल पेयर्ड होता है। बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड पेयर्ड होता है, सेमिनल वेसाइकल पेयर होता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के। तो देखो भैया फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में क्या आ गया? Female accessory duct, fallopian tube आ गया तुम्हारा, ठीक है, ओविडक्ट जिसको कहते हैं। Part closer to ovary is a funnel shape infundibulum. Infundibulum में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है जिसको फिम्ब्रे कहते हैं। Broad part ampulla, narrow part isthmus, ठीक है। उसके नीचे आ गया यूट्रस। यूट्रस का तीन लेयर होता है, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम और एंडोमेट्रियम। पेरीमेट्रियम आउटर पार्ट है, बीच वाला पार्ट जो है मायोमेट्रियम जो कंट्रैक्शन करेगा ड्यूरिंग पार्चुरेशन, और अंदर वाला पार्ट है endometrium which is highly vascular जो हेल्प करेगा मेंस्ट्रुअल साइकिल में, ठीक है। उसके बाद आ गया cervical canal along with vagina forms the birth canal. तो सर्विक्स आ गया यूट्रस के बाद, और उसके बाद फिर वेजाइना आ गया, वेजाइना में इंसेमिनेशन होता है, ठीक है। फीमेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया में आ गया तुम्हारा mons pubis, labia majora, labia minora, hymen and clitoris. Clitoris is homologous to male penis. Labia majora ऊपर वाला पोर्शन, लेबिया माइनोरा अंदर वाला पोर्शन, मॉन्स प्यूबिस क्लाइटोरिस के ऊपर जहां पे थिक सबक्यूटेनियस फैट है, और hymen is not a true sign for pregnancy, ठीक। तीसरा ब्रेस्ट की बात करोगे, ब्रेस्ट पेयर में होता है, ठीक है। तो क्या हुआ, कंटेन्स एल्वियोलाई, तो mammary alveoli, mammary tubule, mammary duct, mammary ampulla और लैक्टिफेरस डक्ट से बाहर निकल जाता है और मिल्क सक हो जाता है निप्पल के through. Milk let down hormone oxytocin है, मेन पार्चुरेशन हार्मोन भी ऑक्सीटोसिन है। Milk let down hormone oxytocin है, मेन पार्चुरेशन हार्मोन भी ऑक्सीटोसिन है, ठीक। अब आते हैं गैमेटोजेनेसिस। तो पहला स्पर्मेटोजेनेसिस, तो क्या होता है, स्पर्मेटोगोनिया प्लॉइडी 46 अंडरगोज माइटोटिस, तो क्या बना, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स 2n है, प्लॉइडी 46। उसके बाद मियोसिस 1 हुआ, सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बना 23, उसके बाद बना स्पर्मेटिड। स्पर्मेटिड में डिफरेंशिएशन होता है और बनता है स्पर्मेटोजोआ। स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोजोआ जो बनता है इस प्रोसेस को हम कहते हैं spermiogenesis. And release of sperm from Sertoli cell is called spermiation. लिखिए, release of sperm from Sertoli cell, release of spermatozoa from सर्टोली सेल, क्या कहते हैं मालिक उसको? स्पर्मिएशन। क्या कहते हैं इसको? स्पर्मिएशन, ठीक है। क्या कहते हैं इसको? स्पर्मिएशन, ठीक। अरे हाँ भाई वर्जिनिटी हो, बहुत अंग्रेज के अंडे, हाँ वही वर्जिनिटी। तो वर्जिनिटी का स्पेलिंग ठीक से तो लिख लो गधे, ज्ञान दे रहे हो, भावनाओं को समझो कभी कभी। हम्म सुनो, नीची बड़ा वर्जिनिटी का पता है इनको, आओ चुपचाप से। हाँ, हाइपोथैलेमस रिलीज करता है जीएनआरएच, जीएनआरएच एक्ट करेगा एंटीरियर पिट्यूटरी पे, क्या बनाएगा? एफएसएच और एलएच। एफएसएच तुम्हारा सर्टोली सेल पे एक्ट करेगा, एलएच तुम्हारा लेडिग सेल पे एक्ट करेगा और एंड्रोजन रिलीज कराएगा। एफएसएच तुम्हारा सर्टोली सेल पे जो एक्ट करेगा, सर्टोली सेल रिलीज करेगा एबीपी। एबीपी तुम्हारा क्या करता है? बाइंडिंग ऑफ टेस्टोस्टेरोन करता है, जिससे स्पर्मेटोजेनेसिस होता है, ठीक है। एक्सेस में सर्टोली सेल रिलीज करेगा इनहिबिन, जो नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म कराएगा, ठीक है। हम्म, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। स्पर्म की बात करोगे, sperm is compose of head, neck, middle piece और टेल। मिडिल पीस में माइटोकॉन्ड्रिया होता है, नेक में प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होता है, हेड में एक्रोसोम होता है और तुम्हारा न्यूक्लियस होता है, ठीक है। 200 से 300 मिलियन नॉर्मल स्पर्म होता है जिसमें तुम्हारा बच्चा होता है, जिससे बच्चा होता है, ठीक है। ऊजेनेसिस की बात करोगे तो क्या हो गया? ऊगोनिया प्राइमरी ऊसाइट, तो ऊगोनिया बना एम्ब्रियोनिक स्टेज में, प्राइमरी ऊसाइट तुम्हारा प्यूबर्टी तक बना, ठीक है। उसके 60,000 से 70,000 प्राइमरी फॉलिकल रहता है, ठीक है, और ये अरेस्टेड रहता है डिप्लोटीन स्टेज में, ठीक है। उससे बना secondary follicle, tertiary follicle, tertiary follicle में फ्लूइड फिल्ड स्पेस है जिसको हम एंट्रम कहते हैं। यहाँ पे फर्स्ट मियोटिक डिवीजन कंप्लीट होगा, बनेगा ग्राफियन फॉलिकल, और ये रप्चर करेगा Graafian follicle into secondary oocyte, ठीक है, जो ओव्यूलेशन का प्रोसेस होता है। तो फर्स्ट मियोटिक डिवीजन से सेकेंडरी ऊसाइट और फर्स्ट पोलर बॉडी बना। उसके बाद जब स्पर्म का एंट्री होगा तो क्या होगा? सेकेंड मियोटिक डिवीजन होगा और लिखेगा ओवम। तो सेकेंडरी ऊसाइट से ओवम जो बनता है वो स्पर्म के एंट्री के बाद बनता है। सेकेंडरी ऊसाइट से ओवम जो बनता है वो स्पर्म के एंट्री के बाद बनता है, ठीक है। तो ये आ गया तुम्हारा यहाँ पे। मेंस्ट्रुअल साइकिल की बात करोगे, onset of menstruation menarche. Menstrual cycle is divided into three phase, follicular phase या proliferative phase, primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, फिर ग्राफियन फॉलिकल, और उसके बाद तुम्हारा जब एलएच सर्ज होगा तो क्या आ जाएगा, तुम्हारा ओव्यूलेशन हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। एफएसएच और एलएच का लेवल फॉलिकुलर फेज में ज्यादा होता है। फोर्टीन डे पे एलएच सर्ज होता है जिससे ओव्यूलेशन होता है, ठीक है।
मेंस्ट्रुअल फेज ब्लीडिंग फेज है, तीन से पांच दिन चलता है, जहां पे शेडिंग ऑफ एंडोमेट्रियल लाइनिंग होता है, ठीक है। ओव्यूलेशन के बाद कॉर्पस ल्यूटियम बनता है, कॉर्पस ल्यूटियम तुम्हारा मेंटेन करता है एलएच इनिशियली और बाद में एचसीजी मेंटेन करता है अगर प्रेगनेंसी हो रहा है तो। It will release large amount of progesterone and oestrogen, जिसके कारण मेंटेनेंस ऑफ एंडोमेट्रियल लाइनिंग होता है। Menstrual cycle ceases around 50 years of age, इसको मेनोपॉज कहते हैं। जब रुक गया तो मेनोपॉज, और जब है तो वो, ठीक है। ऊजेनेसिस का प्लॉइडी, ऊ देखो ऊगोनिया लिखो, लिखो मालिक, oogonia two N, primary oocyte two N, secondary oocyte N और ओवम एन, ठीक है मालिक, हो गया, हुआ मालिक जी। चल फर्टिलाइजेशन, अब क्या हुआ, स्पर्म गया, कहां तक गया, फर्टिलाइजेशन होता है तुम्हारा एम्पुला रीजन में, तो फर्टिलाइजेशन हो गया एम्पुला रीजन में, ठीक है। फ्यूजन ऑफ स्पर्म ऑफ ओवम हुआ, इसको फर्टिलाइजेशन कहते हैं। फर्टिलाइजेशन से बना जाइगोट, जाइगोट फिर मूव करेगा यूट्रस की तरफ और डिवाइड करते रहेगा, इस डिवीजन को हम कहते हैं क्लीवेज, ठीक है। ये माइटोटिक डिवीजन को हम क्लीवेज कहते हैं क्योंकि यहाँ पे साइज नहीं बड़ा होता, ठीक है। फिर ये जो बना इसको हम ब्लास्टोमियर कहते हैं। Cells with eight to sixteen blastomere is called morula. Morula का फिर से अरेंजमेंट अच्छे से हो जाता है और बनता है ब्लास्टोसिस्ट। ब्लास्टोसिस्ट के बाद दो लेयर होता है, आउटर लेयर जिसको हम ट्रोपोब्लास्ट कहते हैं और अंदर वाला लेयर जिसको हम इनर सेल मास कहते हैं। इनर सेल मास एम्ब्रियो में डेवलप कर जाएगा और ट्रोपोब्लास्ट इंप्लांटेशन में हेल्प करेगा। तो इंप्लांटेशन एक वीक ऑफ प्रेगनेंसी में हो जाता है। कहां पे होता है? Site of implantation is uterus, site of implantation is uterus, ठीक है, ठीक। अब प्रेगनेंसी एंड एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट क्या हुआ? Finger like projection from trophoblast chorionic villi बनाया, कोरोनिक विलाई यूट्राइन टिश्यू के साथ इंटरडिजिट कर जाएगा और बनाएगा प्लेसेंटा। प्लेसेंटल हार्मोन क्या होता है? एचसीजी। शुरू में इनिशियल डेज ऑफ प्रेगनेंसी में एचसीजी का लेवल सबसे ज्यादा होगा। एचसीजी, एचपीएल, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करता है, कुछ अमाउंट में कॉर्टिसोल भी रिलीज होता है, कॉर्टिसोल टाइम ऑफ बर्थ बताता है, ठीक है। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट देख लो, इसमें सवाल भी आता है। पहले month heart, second month fetus develop limbs and digit, first trimester major organ system, first movement and hair, hair on head fifth month, और तुम्हारा आईलिड सेपरेट करता है छह महीने पे और आई लाइसेस ऑफ फॉर्म। नौ मंथ प्लस सात दिन बच्चा रेडी होता है डिलीवरी के लिए। तो फुल्ली डेवलप्ड फीटस सिग्नल भेजता है जिससे मैटरनल पिट्यूटरी ऑक्सीटोसिन रिलीज करती है। ऑक्सीटोसिन यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन कराता है जिससे और ज्यादा ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है। इसको हम फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स कहते हैं, ठीक है। बच्चा फिर बाहर निकल जाता है, बच्चा बाहर निकलता है, उसमें मिल्क प्रोडक्शन होता है। मिल्क में जो होता है आईजीए होता है जिसको हम कोलोस्ट्रम कहते हैं, which is rich in antibodies, ठीक है, which is rich in antibody. Oogenesis की शुरुआत एम्ब्रियोनिक स्टेज है ना, क्लियर मालिक?
क्लियर मालिक? चलिए आइए reproductive health निकाल लें अब। आओ reproductive health, तीन चैप्टर डन। चलिए तीन चैप्टर डन। Reproductive health, family planning 1951, reproductive and child health care programme RCH, ठीक है। आबादी कितना था? दो बिलियन था 2000 में, उसके बाद इंडिया का साढ़े तीन मिलियन था। अगर डेटा इंपॉर्टेंट नहीं, छोड़ दो, दोनों डेटा छोड़ दो, ठीक है। Method for prevention of conception क्या था? अलग अलग देखो, ideal contraceptive should be user friendly, easily available, effective, reversible, side effect नहीं होना चाहिए and should not interfere with the sexual drive. तो देखो नेचुरल मेथड पहला, periodic abstinence, preventing coitus between ten to seventeen day of menstrual cycle, withdrawal coitus interruptus, मतलब वेजाइना में से बाहर निकाल दो पीनिस प्रायर टू इजैकुलेशन, तो इजैकुलेशन बाहर कर दो। और तीसरा हो गया लैक्टेशनल अमोनोरिया। लैक्टेशनल अमोनोरिया बेटा क्या हुआ, यहाँ पे तुम्हारा ओव्यूलेशन नहीं होता जब लैक्टेशन हो रहा है, तो अप टू सिक्स मंथ तुम्हारा इज्जत बच जाता है, मतलब तुम्हारा बिल नहीं फटता, ठीक है। अरे यार ये झंडे वाले बाबा कहाँ आ गए? हाँ बेटा बहुत, यही झंडा ना आपके कहीं चला जाएगा तो बहुत तकलीफ आएगी आपको, ठीक है। क्या चुल है लोग को समझ ही नहीं आता हमको। चलिए आइए, हम्म, दुख ही नहीं खत्म होता लोग का भाई, ठीक है। नेचुरल मेथड का फायदा क्या है? कोई साइड इफेक्ट नहीं है। नुकसान क्या है? बहुत रिस्की मैटर है ना, थोड़ा सावधानी हटी दुर्घटना घटी, है ना। चल बैरियर मेथड भाई, ओवम और स्पर्म का मिलन रोकना है, तो पहला गया condom, male condom female condom दोनों होता है, कंपनी जो है निरोध, ठीक है। डायफ्राम, सर्वाइकल कैप और वॉल्ट, ये तुम्हारा इंसर्ट करते हैं वेजाइना के अंदर, और ये भी बैरियर मेथड की तरह काम करता है, ठीक है। अगला आईयूडी सबसे सेफेस्ट मेथड है, ठीक है। तीन तरह का होता है, non medicated, Lippes loop, copper releasing CUT CU seven Multiload three seventy five, hormone releasing Progestat और LNG twenty. IUD increases phagocytosis of sperm, तो क्या करता है तुम्हारा कॉपर रिलीजिंग जो है सीयूटी और सीयू सेवन जो है ये क्या करता है, स्पर्म की मोटिलिटी को कम करता है। हार्मोन रिलीजिंग यूट्राइन म्यूकस को थिक करता है ताकि इंप्लांटेशन अच्छा नहीं हो। सबसे अच्छा एक्सेप्टेड मेथड है, सबसे अच्छा एक्सपेक्टेड मेथड है, ठीक है।
ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स क्या होता है? Administration of small dose of either progesterone और progesterone estrogen combination have to be taken daily for a period of 21 days. After a gap of 7 days it has to be repeated in the same pattern. ठीक है, तो ये तुम्हारा ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल होता है। डेली पिल में आ गया तुम्हारा माला डी माला एन जो इनहिबिट करता है ओव्यूलेशन। ठीक है, नॉन स्टेरॉइडल कॉम्बिनेशन में सहेली हो गया, सीडीआरआई लखनऊ में प्रोड्यूस होता है। It is a non steroidal combination. ठीक है, it is also effective as emergency contraceptive, याद रखिएगा IUD is also effective as emergency contraceptive. ठीक है, इंजेक्टेबल्स में आ गया डेपोवेरा और इम्प्लांट्स आ गया आपका। सर्जिकल मेथड में तुम्हारा आ गया वैसेक्टोमी, अगर वास डिफरेंस को कट और लाइगेट कर देते हैं वैसेक्टोमी, और अगर फीमेल में क्या है फेलोपियन ट्यूब को कट कर देते हैं तो ट्यूबेक्टोमी। तो फेलोपियन ट्यूब में ट्यूबेक्टोमी और उधर आ गया वैसेक्टोमी। चलिए, MTP medical termination of pregnancy क्या भैया, इंडिया में 1971 में लीगलाइज कर दिया गया था। 2017 में नया रूल आया कि अगर फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बच्चा है तो तुम्हारा क्या हो रहा है, तो एक मेडिकल प्रैक्टिशनर ले चाहिए, अगर सेकंड ट्राइमेस्टर है तो दो मेडिकल प्रैक्टिशनर चाहिए। एमनियोसिंथेसिस और chorionic villi sampling fetal sex determination test होता है जो बता पाता है कि बच्चे को कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है या नहीं है। ठीक है, एसटीडीज हो गया, इसको हम वेनेरल डिजीज कहते हैं, which is cause due to sexual intercourse और रिप्रोडक्टिव ट्रैक इन्फेक्शन कर सकते हैं। Example HIV virus, hepatitis virus, herpes virus, chlamydiasis नहीं है वायरस, गोनोरिया नहीं है virus, genital warts virus, syphilis नहीं है वायरस, ट्राइकोमोनियासिस नहीं है वायरस। तो परमानेंट क्योर किसका किसका नहीं हो सकता? परमानेंट क्योर किसका किसका नहीं हो सकता? एचआईवी का नहीं हो सकता, हेपेटाइटिस बी का नहीं हो सकता, हर्पीज का नहीं हो सकता, वार्ट्स का नहीं हो सकता। ठीक है, याद रखिएगा इसमें। बाकी बैक्टीरियल है उसका परमानेंट क्योर हो सकता है। ठीक है, hepatitis B and HIV can also be transmitted by sharing injection, transfusion of fluid and from mother to fetus. Except HIV, hepatitis B and genital herpes, STDs are cured if detected early. ठीक है, वेनेरल डिजीज नीडल से ट्रांसफर नहीं होगा, सिर्फ एचआईवी और हेपेटाइटिस बी नीडल से ट्रांसफर होगा ब्लड से, बाकी तुम्हारा वेनेरल डिजीज ब्लड नीडल से ट्रांसफर नहीं होगा। ठीक, अच्छा वाह प्रीति सर मॉक टेस्ट में सिर्फ 720 आ रही हैं, क्या करूं? क्या फनी था प्रीति, वाह my god you are so funny, are you comedy me हैं, बहुत फनी यार। हाँ, हंसो अपने ऊपर कि तैयार एग्जाम के टाइम भी अभी यही बेवकूफ वाली बातें कर रहे हो।
बस 720 आ रहे हैं, 720 नहीं आपके 20 भी नहीं आ रहे हैं, 720 तो बहुत दूर की बात है, 720 आ रहे हैं। आ जाओ, बेवकूफ़ी का कोई इलाज नहीं है ना, ये हम देखें ला इलाज बीमारी है। हाँ चलिए इनफर्टिलिटी। अब भैया यहाँ तो अभी बात करें जिसको हो रहा था उसको तकलीफ है, अब यहाँ पे बहुत को नहीं भी हो रहा, तो उसके लिए हम क्या करते हैं ए आर टी आर्ट, तो इसको हम कहते हैं असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज। क्या होता है, पहला test tube baby programme, in vitro fertilization करके हम बच्चा बनाते हैं टेस्ट ट्यूब में। तो पहला आईवीएफ का हो गया जेड आई एफ टी, क्या किए, जाइगोट बनाए हम टेस्ट ट्यूब में और उसको फेलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कर दिए, ठीक है। तो अप टू 8 ब्लास्टोमियर कर रहे हैं तो हम फेलोपियन ट्यूब में डालते हैं, 8 से ज्यादा हो गया तो हम यूट्रस में डाल देते हैं। दोनों इन विट्रो फर्टिलाइजेशन का पार्ट है, ठीक है। गिफ्ट, अगर मम्मी ओवम प्रोड्यूस नहीं कर पा रही तो हम क्या करते हैं, ओवम को फेलोपियन ट्यूब में डाल देते हैं और फिर आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन या सेक्सुअल इंटरकोर्स करा देते हैं। तो ये इन विवो फर्टिलाइजेशन का एग्जाम्पल है। तीसरा, अगर स्पर्म पेनिट्रेट नहीं कर पा रहा तो क्या करते हैं, आईसीएसआई कहते हैं, इसको हम कहते हैं इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन, ठीक है। और लास्ट होता है एआई टेक्निक, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन या आईयूआई इंट्रा यूट्राइन इंसेमिनेशन। अगर किसी को इरेक्टाइल डिसफंक्शन है या स्पर्म काउंट कम है तो उसका हम एआई या आईयूआई कर देते हैं और उसको बच्चा हो जाता है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? 4 चैप्टर डन, यूनिट 1 डन, कोई दिक्कत यहां तक? चल रेडी, आगे बढ़े, आगू बढ़े, मैं आगे बढ़ूंगा, मैं मेहनत करूंगा, आगे बढ़े, चलिए बढ़िया बढ़िया बढ़िया। चलिए अब आते हैं जेनेटिक्स। चलो चलो चलो, अब बाकी आखिरी वाले चैप्टर तो फटाफट हो जाएंगे, 10-10 मिनट में होंगे, ठीक है। तो टेंशन मतलब 2 घंटे में अगर हम पहला 8 चैप्टर भी करते हैं तो बाकी 8 करने में 1 घंटा ही लगेगा। हम्म, आइए principle of inheritance and variation. आप देखो इसमें कुछ नहीं है भैया, तुरंत तुरंत करेंगे, ठीक है। 7 कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट क्या क्या, stem height, flower colour, flower position, pod shape, pod colour, seed colour, seed shape, ठीक है। कितना, two N is equal to 14, कितने पे है तुम्हारा number of linkage group 7, and these contrasting traits were present on 4 chromosome, ठीक है। चलिए inheritance ऑफ वन जीन, कौन कौन ढूंढा था ये, हमारे Gregor Mendel conducted experiment on Pisum sativum, ठीक है। Pisum sativum two N is equal to 14, और ये जो 7 ट्रेट है प्रेजेंट है 4 क्रोमोसोम पे।
ठीक है, inheritance ऑफ वन जीन, तो Mendel cross tall and dwarf pea plants, ठीक है, F one progeny were tall, none of them dwarf. अब ये समझाने उमझाने वाला पार्ट नहीं करे, सिर्फ सीधे लॉ पे आएंगे, ठीक है। तो phenotypic ratio three is to one था एफ टू जनरेशन का, genotypic ratio one is to two is to one था, ठीक है। कंक्लूजन आया लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या, characters are controlled by discrete unit called factors, Mendel term factor use किया था, term gene was used by Johannsen, ठीक है। One member of pair dominates the other, ठीक है, ठीक है। तो लॉ ऑफ डोमिनेशन में क्या है कि दो फैक्टर है, दोनों में से एक दूसरे को डोमिनेट करेगा, ठीक है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, इसको हम कहते हैं law of purity of gametes, इसका कोई एक्सेप्शन नहीं है, ठीक है। तो क्या each unit factor segregates independent of each other without any blending, ठीक है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात करोगे, इनकम्प्लीट डोमिनेंस एक्सेप्शन है लॉ ऑफ डोमिनेंस का। क्या होता है, फ्लावर कलर स्नैपड्रैगन का क्या रेशियो होता है, one is to two is to one, ठीक है। तो फिनोटिपिक रेशियो इसका होगा one is to two is to one और जीनोटिपिक रेशियो भी होगा इसका one is to two is to one. When दो अलील में से दोनों इन मतलब क्या कर रहे हैं, डोमिनेट नहीं कर पा रहा, ठीक है, दोनों थोड़ा बहुत डोमिनेट कर रहा है और एक ब्लेंडेड कैरेक्टर है, तो तुम्हारा इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता है। कोडोमिनेंस की बात करोगे, F one generation resembles both parents, ठीक है, ABO blood grouping in human beings, ठीक है, जैसे ए बी ब्लड ग्रुप जो होता है वो कोडोमिनेंस शो करता है, व्हेन ए एंड बी दोनों प्रेजेंट है तो ब्लड ग्रुप ए बी होता है, ठीक है। ABO is an also an example of multiple allelism, तीन अलील है, आई ए, आई बी और स्मॉल आई, ठीक है। तो एबीओ ब्लड ग्रुपिंग एग्जांपल है लॉ ऑफ डोमिनेंस का, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन का, मल्टीपल अलील का और कोडोमिनेंस का। Pleiotropy, single gene can exhibit multiple phenotypic expression, तो इसको प्लियोट्रॉपी कहते हैं, ठीक है। Example phenylketonuria. Inheritance of two gene क्या भैया, पहला cross pea plant having seeds with yellow colour and round shape of seed of green colour and wrinkle shape, phenotype nine is to three is to three is to one, ठीक है। डायहाइब्रिड क्रॉस से आपको मिला लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, क्या, segregation of one pair independent of other, law of independent assortment is the most debated law, law of independent assortment is the most debated law, ठीक है। उसके बाद 1884 में मेंडल मर गया, ठीक है। मेंडल काम किए थे 1856 से 1863 तक, तीस सात साल इन्होंने काम किया। मेंडल मर गए 1884 में, ठीक है। उसके बाद 1900 में तीन साइंटिस्ट थे, ह्यूगो डिवराइस, कार्ल कॉरेंस और वॉन टेस्मार्क, ये रीडिस्कवर किए मेंडल वर्क को, ठीक है। 1902 में बोवरी एंड सुट्टॉन सिमिलैरिटी दिखाए जीन और क्रोमोसोम पे और बोले कि भैया भैया देखो जीन सेग्रीगेट नहीं करता, क्रोमोसोम सेग्रीगेट करता है, जिसकी वजह से जीन का सेग्रीगेशन होता है।
ठीक, two alleles of a gene pair are located on homologous chromosome, ठीक है। T H Morgan, Thomas Hunt Morgan work किए फ्रूट फ्लाई पे ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर। टी एच मॉर्गन को फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल जेनेटिक्स भी कहते हैं। ड्रोसोफिला मेलानोगास्टर का ploidy two N is equal to eight, ये फ्रूट फ्लाई होता है, ठीक है। तो क्या क्या क्रॉस किया था Mendel? Hybridize yellow bodied white eyed female to brown bodied red eye male, deviation दिखा, ज्यादा पेरेंटल कैरेक्टर दिखा और कम रिकॉम्बिनेंट दिखा, तो ये बोला कि ये दो जीन आपस में टाइटली एसोसिएटेड हैं। तो physical association of gene is called linkage, और अगर दूर दूर हैं तो पेरेंटल कैरेक्टर कम होगा, जिसको रिकॉम्बिनेशन कहते हैं। इसी को जीन मैप में डाला एल्फ्रेड स्टुअर्टन ने। क्या बोला उसने? One percent recombination frequency is equal to one unit on gene map. तो मैक्सिमम रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी फिफ्टी परसेंट हो सकता है, मैक्सिमम रिकॉम्बिनेशन फ्रीक्वेंसी फिफ्टी परसेंट हो सकता है। <clears throat> चलो, पॉलीजेनिक inheritance, अगर कैरेक्टर कंट्रोल्ड है मल्टीपल जीन से तो पॉलीजेनिक inheritance, जैसे एग्जांपल हो गया human skin colour and human height is example of polygenic inheritance, ठीक है। सेक्स डिटर्मिनेशन, हैंकिंग डिस्कवर किया था एक्स बॉडी जो सेक्स डिटर्मिनेशन कराता है, ठीक है। तीन तीन के तरह का होता है, एक्स एक्स एक्सो टाइप, ये ग्रासहोपर में होगा, मेल हेट्रोगैमी, ओ मतलब कुछ नहीं है, ठीक है। एक्स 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 वाई टाइप ये तुम्हारा ड्रोसोफिला में होता है और इंसान में होता है, याद रखिएगा ड्रोसोफिला में X by A ratio sex determine करता है, वाई क्रोमोसोम का कोई रोल नहीं होता है, ठीक है। ये दोनों मेल हेट्रोगैमिटी है। उसके बाद Z Z Z W type हो गया, ये बर्ड्स में होगा, और Z Z Z O type तुम्हारा बटरफ्लाई में होगा, Z Z Z O butterfly. अब आते हैं sex determination in honey bee, ठीक है। हनी बी में क्या होता है? हैप्लोडिप्लॉइडी मैकेनिज्म होता है, मतलब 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 क्या हुआ मालिक, देखो फीमेल थर्टी टू, ठीक है, ये डिवाइड कर गई सोलह सोलह अंडे दिए, ठीक है। मेल अगर पार्थेनोजेनेसिस हो जाएगा तो ये तुम्हारा मेल हो गया, ठीक है, और अगर fusion of male and female gamete से हुआ तो ये तुम्हारा फीमेल होगा, ठीक है। तो पार्थेनोजेनेसिस से मेल डेवलप होता है और fusion of male and female gamete से फीमेल डेवलप होता है, ठीक। पेडिग्री एनालिसिस यार अभी तो समझाने का टाइम नहीं है, बस जान लो, autosomal dominant, autosomal recessive, X link dominant, X link recessive और वाई लिंक, ठीक है। ऑटोसोमल डोमिनेंट का तरीका बता देते हैं, अगर तुम लोगों ने पहले पढ़ा है तो समझ में आ जाएगा। अगर जनरेशन स्किप नहीं कर रहा तो ऑटोसोमल डोमिनेंट है, डोमिनेंट कंडीशन में बीमारी शो करेगा। अगर जनरेशन स्किप कर रहा है और रिसेसिव कंडीशन बीमारी शो कर रहा है तो ऑटोसोमल रिसेसिव है। अगर क्रिस क्रॉस inheritance शो कर रहा है और रिसेसिव कंडीशन में बीमारी शो कर रहा है तो एक्स लिंक रिसेसिव है। अगर सिर्फ मेल इफेक्टेड है तो वाई लिंक्ड है, ठीक है।
तो मेंडेलियन डिसऑर्डर कैसा कैसा हो गया तुम्हारा, autosomal dominant, autosomal recessive, X link recessive, X link dominant और वाई लिंक्ड, ठीक। डीए देख लो, male, female, sex unspecified, affected, mating, mating between relative, parent, progeny, और ये तुम्हारा पांच ऑफस्प्रिंग प्रेजेंट है और यहाँ सेक्स अनस्पेसिफाइड, इस सब पे सवाल आया हुआ है, ठीक। बीमारी देखो कौन कौन सा है, sickle cell anaemia, chromosome number 11, control by H B A and H B H, तो H B S H B S होता है तो सिकल सेल एनीमिया होता है। It is cause due to point mutation, substitution of glutamic acid by valine on sixth codon और बीटा ग्लोबिन चेन, ठीक है। तो सिंगल बेस सब्स्टिट्यूशन होता है, जी ए जी से G U G, changes in the shape of RBC, RBC elongated और सिकल शेप हो जाता है। It is a qualitative disorder, ठीक है। थैलेसीमिया ऑटोसोमल रिसेसिव, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, अल्फा ग्लोबिन चेन और बीटा ग्लोबिन चेन नहीं बनता। थैलेसीमिया ए में क्या होता है, H B A H B two नहीं बनता क्रोमोसोम 16 पे, ठीक है, और थैलेसीमिया बी में एच बी बी जीन नहीं बनता क्रोमोसोम 11 में। थैलेसीमिया क्वांटिटेटिव डिसऑर्डर है and it is cause due to deletion, मतलब फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन होता है, फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन होता है, ठीक है। हाँ तो इसकी बहुत जल्दी जा गई तो मेंस्ट्रुअल साइकिल एक्सप्लेनेशन के लिए है ना, बहुत जल्दी पूछ ली, बाप रे बाप। बता दो बता, अगले साल आना, अगले साल बताएंगे, ठीक है, इस साल के लिए तो हो गया मेंस्ट्रुअल साइकिल। आओ चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं अगला, हीमोफीलिया एक्सलिंक रिसेसिव डिसऑर्डर, ठीक है, क्या protein involving clotting of blood, clotting factor 8 absent होता है, यहां होता है फीमेल इफेक्टेड नहीं होती, बीमारी चला जाता है सन्स को, ठीक है, फीमेल हमेशा कैरियर होती है यहाँ पे, ठीक, याद रखना। मायोटोनिक डिस्ट्रॉफी सवाल आएगा, ऑटोसोमल डोमिनेंट होता है, ऑटोसोमल डोमिनेंट होता है, ठीक। कलर ब्लाइंडनेस अगेन ये भी एक्सलिंक रिसेसिव है, ठीक, सेम हिसाब किताब यहां भी होता है, सेम हिसाब किताब यहां भी होता है, ठीक है। फिर फिनाइल कीटोनुरिया क्या हुआ भैया, ये भी ऑटोसोमल रिसेसिव है, क्या है, error in metabolism chromosome number 12 पे, affective individual lack phenylalanine hydroxylase, तो फिनाइलएलिन कन्वर्ट नहीं हो पाता टायरोसिन में, तो कन्वर्ट हो जाता है फिनाइलएलिन फिनाइल पायरुविक एसिड में, जिसके कारण मेंटल रिटार्डेशन होता है और रिडक्शन इन स्किन पिगमेंटेशन होता है।
क्रोमोसोमल डिसऑर्डर्स, क्रोमोसोमल एब्रेशन को कहते हैं। Absence and excess of chromosome को क्रोमोसोमल एब्रेशन कहते हैं। Down syndrome, number of chromosome 47, trisomy of chromosome number 21 discover किया था लैंगडन डाउन ने। Short stature, small round head, furrowed tongue, partially open mouth, और इसको तुम्हारा फिनाइल कीटोनुरिया कॉम्प्लीमेंट्री मिलता है, ठीक है। Klinefelter's, number of chromosome 47, X X Y होता है, overall masculine development, gynaecomastia, sterile होता है और मेल होता है, मतलब मेल तो क्या ही हुआ, मतलब स्टेराइल होता है, ठीक है। Turner syndrome, XO 45 number of chromosome, secondary sexual character नहीं होता, फीमेल स्टेराइल होती है, शॉर्ट स्टेचर होती है और मेंटली रिटार्डेड होती है, ठीक है, शॉर्ट स्टेचर, ठीक है। एक्स वाई वाई होता है, इसको हम कहते हैं जेकब सिंड्रोम, मेल होता है और ये फर्टाइल होता है, याद रखिएगा, ठीक है, इसको सुपर मेल कहते हैं, ठीक है। और एक्स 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 ये सुपर फीमेल होती है, ये भी फर्टाइल होती है, ये भी फर्टाइल होती है, ये भी फर्टाइल होती है, ठीक है, ठीक है मालिक, ठीक है मालिक। Number of Barr body is equal to number of X chromosome minus one, minus one, ठीक है। सिस्टिक फाइब्रोसिस नहीं आएगा तुम्हारे एग्जाम में, नहीं है, ठीक है, ठीक है। चलो मॉलिक्यूलर स्टार्ट करते हैं, दो मिनट बाद हम ना, गले वाला वो दवाई खा के, ठीक है, दो मिनट आ रहे हैं, दो मिनट आ रहे हैं, ठीक है, जाना मत अभी, दो मिनट में आ रहे हैं, बस खत्म ही कर लेंगे। हाँ वो मेरे एक है लेमन जूस खाना खाते हैं, वो खाते हैं। हाँ जी आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। कहना है क्रैक नीट इन वन आवर। हाँ बेटा क्रैक होगा तुम्हारा सर। <clears throat> हम्म चलो अब आओ चैप्टर नंबर 6। हाँ आ जाओ, चैप्टर नंबर 6 कर लेते हैं। हम्म आओ, molecular basis of inheritance, ready? चलो हो गया, हो गया, हो गया, टाइम पास बहुत। शुरू करें मालिक, शुरू करें। सर अपनी रिंग दिखाइए, देखो, और कुछ दिखाएं? चड्डी भी दिखाएं किस कलर की पहनी हुई है, बताओ। तुम लोग को तो एग्जाम हॉल में पहन के पूछ के जाना होगा, है कि नहीं? और कोई फरमाइश एग्जाम के पहले? आखिरी इच्छा पूछते ना मरने वाले से, है कि नहीं? हाँ वही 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 शौक इनके। आओ, molecular basis of inheritance क्या भैया? सर्च फॉर जेनेटिक मटेरियल सबसे पहले ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल 1928, फ्रेडरिक गिफेथ, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया पे काम किया था। एस्ट्रेन आर्स्ट्रेन, एस्ट्रेन दिया चूहा मर गया, आर्स्ट्रेन दिया चूहा जिंदा रहा, हीट किल एस्ट्रेन दिया चूहा जिंदा रहा, हीट किल एस्ट्रेन और लाइव आर्स्ट्रेन दिया चूहा मर गया। इसको ऑटोप्सी किया तो देखा कि देर वाज जिंदा एस्ट्रेन और आर्स्ट्रेन। तो इन्होंने बोला कि भाई there was something in the genetic material of the R strain bacteria, S strain bacteria that transform the R strain bacteria into S strain bacteria. तो अब क्या था उसके लिए बायोकेमिकल कैरेक्टराइजेशन किया Oswald Avery, Colin MacLeod and MacLean McCarty. तो उन्होंने क्या किया, डाइजेशन डीएनए जैसे डाला तो ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हुआ, बाकी सारे केस में ट्रांसफॉर्मेशन हुआ। तो इन्होंने बोला कि ट्रांसफॉर्मेशन डीएनए करा रहा है, बट अगेन इनकी बात को तवज्जो नहीं दिया गया। और उसके बाद फिर Alfred Hershey and Martha Chase ने किया तुम्हारा एक और एक्सपेरिमेंट, जिसको इन्होंने यूज किया क्या, वायरस यूज किया, बैक्टीरियोफेज यूज किया, और एक वायरस को एस थर्टी फाइव में ग्रो किया जिसमें प्रोटीन रेडियो लेवल हो गया, और एक वायरस को पी थर्टी टू में ग्रो किया जिसमें न्यूक्लिक एसिड लेवल हो गया रेडियो एक्टिव, ठीक है। उसके बाद इन्फेक्शन किया, ब्लेंडिंग किया, फिर सेंट्रीफ्यूगेशन किया और देखा कि एक केस में तुम्हारा जो नए फॉर्म्ड सेल्स थे उसमें रेडियो एक्टिव डीएनए था, एक में रेडियो एक्टिव डीएनए नहीं था और रेडियो एक्टिविटी सुपरनेटेंट में था। उसने देखा कि जो पी थर्टी टू वाले में था न्यूली फॉर्म्ड सेल में रेडियो एक्टिविटी दिखा, और जो एस थर्टी फाइव वाले में था उसमें सुपरनेटेंट में रेडियो एक्टिविटी था। तो इससे ये कंक्लूड कर दिया कि भैया फॉस्फोरस जा रहा है अंदर, मतलब डीएनए जा रहा है अंदर, मतलब DNA is the genetic material, ठीक है।
ठीक है, तो bacteria that were infected virus that had radioactive protein were not radioactive, और जिसके पास फास्फोरस रेडियो एक्टिव था वो रेडियो एक्टिव रहा। ठीक है, चलो डीएनए का स्ट्रक्चर देखो, जिसको हम कहते हैं डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड डीएनए और राइबोन्यूक्लिक एसिड आरएनए, दो तरह का न्यूक्लिक एसिड है। साई एक्स वन सेवन फोर आज बोले थे five three eight six nucleotide, bacteriophage lambda four eight five zero two base pair, E coli four point six into ten to six base pair and haploid content of human DNA three point three into ten to nine base pair. ठीक है, सिंगल स्टैंडर्ड डीएनए होता है साई एक्स सेवन फोर वन सेवन फोर में। Structure of polynucleotide chain, nitrogenous base, pentose sugar, phosphate group. ठीक है, नाइट्रोजनस बेस पेंटोज शुगर के साथ जुड़ा रहता है by glycosidic linkage, phosphate group जुड़ा रहता है बाय बाय फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। ठीक है, ठीक है, When a phosphate is linked to 5OH, it is to phosphoester linkage, two nucleotides are joined by phosphodiester bond. ठीक है, डीएनए एसिडिक सब्सटेंस होते हैं, जो टर्म होता है तुम्हारा न्यूक्लिन। ठीक है, फ्रेडरिक मिशर 1869। ठीक है, James Watson and Francis Crick based on the X-ray diffraction pattern by Maurice Wilkins and Rosalind Franklin propose a famous double helix structure of DNA. ठीक है, प्यूरिन तुम्हारा एडेनिन और गुआनिन है, साइटोसिन, थाइमिन और यूरासिल पिरिमिडिन है। प्यूरिन हमेशा पिरिमिडिन के साथ जुड़ता है टू फॉर्म दो हाइड्रोजन बॉन्ड, एडेनिन हमेशा थाइमिन के साथ जुड़ेगा टू फॉर्म दो हाइड्रोजन बॉन्ड, गुआनिन हमेशा साइटोसिन के साथ जुड़ेगा टू फॉर्म थ्री हाइड्रोजन बॉन्ड। चलिए, salient features, most of the polynucleotide chain where backbone is constituted by sugar and phosphate और बेस अंदर की तरफ प्रोजेक्ट करता है। दो चेन एंटी पोलैरिटी होता है, राइट हैंडेड फैशन में रोटेटरी है, तो हम जो डीएनए पढ़ते हैं उसको बी डीएनए कहते हैं या बैलेंस डीएनए कहते हैं। डायमीटर 20 आर्मस्ट्रॉन्ग, पिच 3.4 नैनोमीटर, ठीक है, और 0.34 नैनोमीटर तुम्हारा एक बेस पेयर के बीच का डिस्टेंस होता है। ठीक है, एक टर्न में 10 बेस पेयर होता है। ठीक, डीएनए से डीएनए बनता है तो रेप्लिकेशन, डीएनए से आरएनए बनता है तो ट्रांसक्रिप्शन, आरएनए से प्रोटीन बनता है तो ट्रांसलेशन। इसको हम सेंट्रल डोगमा कहते हैं, ये दिया था फ्रांसिस क्रिक ने। वायरस में आरएनए से डीएनए बनता है जिसको हम रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, इसको हम टेमिनिज्म या बाल्टीमोर कहते हैं, इसको हम टेमिनिज्म या बाल्टीमोर कहते हैं। ठीक है, डीएनए का पैकिंग कैसे होता है? प्रोकैरियोट्स में डीएनए नेगेटिवली चार्ज है and is held by some protein that are positively charge. इस प्रोटीन को हम पॉलीमाइंस कहते हैं। DNA is encased in a genetic material region called nucleoid. Nucleoid में कोई मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस नहीं होता है। यूकैरियोट में डीएनए नेगेटिवली चार्ज होता है and it is bound by set of positively charge protein, जिसको हम हिस्टोन प्रोटीन कहते हैं। चार तरह का हिस्टोन प्रोटीन होता है जो हिस्टोन ऑक्टामर बनाता है और ये आपस में जुड़ता है by H one histone protein, ठीक है। ये बनाता है न्यूक्लियोसोम। एक न्यूक्लियोसोम में 200 बेस पेयर होता है। न्यूक्लियोसोम आपस से कंबाइन कर जाता है और beads on a string like structure बनाता है, जिसको हम क्रोमेटिन कहते हैं। डेंसली स्टेन क्रोमेटिन को हेटेरोक्रोमेटिन कहते हैं, लूजली स्टेन क्रोमेटिन को यूक्रोमेटिन कहते हैं। यूक्रोमेटिन ट्रांसक्रिप्शनली एक्टिव होगा, हेटेरोक्रोमेटिन ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव होगा, है ना। हेटेरोक्रोमेटिन ट्रांसक्रिप्शनली इनएक्टिव होगा। क्लियर? चलो, replication, semi conservative nature of DNA replication होता है। एक्सपेरिमेंटल प्रूफ मेसेल्सन और स्टाल ने दिया था। क्या? ई कोलाई को यूज किया था, ग्रो किया था N fifteen H four C L medium में, ठीक है। याद रखिएगा N fifteen is not radioactive, तो it is separated by density centrifugation, ठीक है। फिर उसके टेलर ने सेम एक्सपेरिमेंट किया था विशिया फेवा पे by using radioactive thymine, by using radioactive thymine. तो इन्होंने बोला DNA replicate semi conservatively, DNA replicate semi conservatively. चलिए, मशीनरी एंड एंजाइम्स क्या है बेटा? देखो, पहला enzyme DNA dependent DNA polymerase. अब देखो यहाँ पे काम की चीज बस पढ़ेंगे, अब मैकेनिज्म में नहीं घुसेंगे, ठीक है। तो क्या हुआ देखो, एक होता है लीडिंग स्ट्रैंड, एक होता है लैगिंग स्ट्रैंड, ठीक है। तो नया स्ट्रैंड हमेशा फाइव थ्री डायरेक्शन में आएगा, तो थ्री फाइव के उल्टा वाला लीडिंग स्ट्रैंड होगा, इधर वाला लैगिंग स्ट्रैंड होगा। ये जो फ्रैगमेंट होता है इसको हम कहते हैं ओकाजाकी फ्रैगमेंट। क्या कहते हैं इसको? हम कहते हैं ओकाजाकी, ठीक है। और ये फ्रैगमेंट आपस में जुड़ता है बाय डीएनए लाइगेज, या फिर ये फ्रैगमेंट आपस में जुड़ता है बाय डीएनए लाइगेज, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन की बात करेंगे तो क्या हुआ ट्रांसक्रिप्शन? अगर अगर डीएनए से आरएनए बन रहा है तो ट्रांसक्रिप्शन तीन रीजन होता है, प्रमोटर रीजन, शुरू वाला रीजन, ठीक है, उसके बाद बीच वाला स्ट्रक्चरल जीन और अंदर लास्ट वाला टर्मिनेटर रीजन, ठीक है। दो स्ट्रैंड है, टेम्पलेट स्ट्रैंड और कोडिंग स्ट्रैंड, ठीक है। Transcription unit and the gene, तो defining a cistron, cistron functional gene को हम सिस्ट्रॉन कहते हैं। अगर एक है यूकैरियोट्स में है तो मोनोसिस्ट्रॉनिक, प्रोकैरियोट्स में है तो पॉलीसिस्ट्रॉनिक। यूकैरियोट में तो मोनोसिस्ट्रॉनिक, प्रोकैरियोट्स में तो पॉलीसिस्ट्रॉनिक। ये स्प्लिट जीन अरेंजमेंट होता है प्रोकैरियोट्स में, ठीक है। तो याद रखिएगा प्रोकैरियोट्स में ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन एक साथ हो सकता है, यूकैरियोट में ट्रांसक्रिप्शन ट्रांसलेशन एक साथ नहीं हो सकता है, ठीक है। प्रोसेस ऑफ ट्रांसलेशन क्या होता है भैया? एक फाइव थ्री वाला जो है कोडिंग स्ट्रैंड है, थ्री फाइव वाला जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है, टेम्पलेट स्ट्रैंड का उल्टा बनता है, कोडिंग स्ट्रैंड सेम रह जाता है, सिर्फ thymine is replace by uracil. Promoter and terminator flank the structural gene, ठीक है। The promoter is located five prime end of upstream, ध्यान रखिएगा, ठीक है, in reference to coding strand. तो जब भी हम बोलते हैं with reference to coding strand बोलते हैं, तो promoter five prime end upstream coding strand, याद रखिएगा, ठीक है। Terminator three prime end downstream, याद रखिएगा। तो जब भी हम बोलते हैं हम कोडिंग स्ट्रैंड के रेफरेंस से बोलते हैं, टेम्पलेट स्ट्रैंड के रेफरेंस से नहीं बोलते हैं। जब भी हम बोलते हैं कोडिंग स्ट्रैंड के बोलते होते हैं, टेम्पलेट स्ट्रैंड के रेफरेंस से नहीं बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। If the DNA sequence provide binding site for RNA polymerase, तो पहले प्रमोटर के साथ बाइंड करता है, मतलब सिग्मा फैक्टर के साथ बाइंड करता है, उसके बाद आ, तुम्हारा टर्मिनेटर के साथ बाइंड करता है, मतलब रो फैक्टर के साथ बाइंड करता है। तीन तरह का आरएनए बनता है, आरआरएनए, टीआरएनए और एमआरएनए। टीआरएनए को हम एडाप्टर मॉलिक्यूल भी कहते हैं। पॉलीमरेज यूज होता है, DNA polymerase, RNA polymerase one two three, one rRNA के लिए, टू एचएनआरएनए के लिए और थ्री टीआरएनए के लिए, तो ठीक है। तो RNA polymerase is used for capitalizing sigma factor, initiation, termination factor. यहाँ पे polymerase one rRNA, polymerase two hnRNA और पॉलीमरेज थ्री टीआरएनए और एसएनआरएनए और फाइव एस आरएनए, ठीक है। एचएनआरएनए में फिर कैपिंग होता है फाइव प्राइम एंड पे, टेलिंग होता है थ्री प्राइम एंड पे, और इससे बन जाता है मेरा फंक्शनल एमआरएनए। कोडिंग सीक्वेंस को हम एक्सॉन कहते हैं, नॉन कोडिंग सीक्वेंस को हम इंट्रॉन कहते हैं। हम इंट्रॉन हटा देते हैं, एक्सॉन को जोड़ देते हैं by the help of RNA ligase, ठीक है। टीआरएनए देख लो, इसको एडाप्टर मॉलिक्यूल कहते हैं। देखो amino acid site, anticodon site, T C loop और डीएचयू लूप, चार पार्ट होता है, ठीक है। क्लोवर लीफ मॉडल हॉली ने दिया था, वैसे इन्वर्टेड एल की तरह दिखता है। क्लोवर लीफ मॉडल हॉली ने दिया था, वैसे इन्वर्टेड एल की तरफ दिखता है, ठीक है। जेनेटिक कोड की बात करोगे, George Gamow, a physicist who argued that since there are only four base and if they code for 20 amino acid, ठीक है, तो भैया तो ये जेनेटिक कोड ट्रिपलेट होगा, ठीक है। हरगोविंद खुराना ने बोला टीआरएनए सिंथेसाइज किया था। मार्शल नियनबर्ग ने डिसाइफाई डिसाइफर किया था जेनेटिक कोड को by the help of Severo Oka enzyme. Marshall Nirenberg ने डिसाइफर किया था जेनेटिक मटेरियल को by the help of Severo Oka enzyme. Start codon स्टार्ट कोडॉन एयूजी और कुछ केस में जी यू जी भी है, जिसे कुछ केस में जी यू जी भी है, ठीक है। Stop codon U A, U A G and U G A, ठीक है। अब तुम इसमें देख लो, कुछ कुछ तुमको याद करना पड़ेगा। क्या जी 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 ग्लाइसिन के लिए होता है, ठीक है, जो जो मैं अंडरलाइन कर रहा हूं उसको याद कर लेना। यहां पे देखो G G G A G G G G G G G G G, तो ये जी जी वाले सारे हैं वो ग्लाइसिन होते हैं, याद रख लेना, ठीक है। फिर तुम याद रख लेना सी यू वाले सारे जो हैं वो ल्यूसिन होते हैं, ठीक है। यू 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 पहला कोडन जो डिसाइफर हुआ था दैट वाज फिनाइलएलिन, ठीक है, पहला कोडन जो डिसाइफर हुआ था वो फिनाइलएलिन, ठीक है। सी सी वाले प्रोलिन होते हैं, ठीक है, ऐसे याद रख लेना, बस डन, इतना काफी है। चल म्यूटेशन की बात करेंगे, सब्स्टिट्यूशन से हो रहा है तो पॉइंट म्यूटेशन, इंसर्शन और डिलीशन से हो रहा है तो फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन, बस अब इतना जान जाओ। Sickle cell anaemia point mutation का एग्जांपल हो गया और थैलेसीमिया फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन का एग्जांपल हो गया। Salient feature of genetic code, genetic code triplet है, टर्मिनेटर कोडिंग तुम्हारा U A, U A G and U G A. एक कोडॉन कोड्स फॉर एक अमाइनो एसिड तो अनएम्बिगुअस है, अगर बहुत अमाइनो एसिड के लिए एक सिंगल कोडॉन कोड कर रहा है तो डीजनरेसी है, ठीक है। कंटेजियस फैशन होता है, there is no punctuation. Genetic code universal होता है, पहला कोड जो है वो फिनाइलएलिन था, ठीक है। एयूजी का दूसरा डुअल फंक्शन होता है, मिथोनिन के लिए कोड करता है और इनिशिएटर कोडॉन भी होता है। ट्रांसलेशन सब तीनों हमको चाहिए, आरआरएनए, टीआरएनए, एमआरएनए, ठीक है। एमआरएनए टेम्पलेट की तरह एक्ट करता है, आरआरएनए उसके ऊपर जुड़ता है, दो सब यूनिट होता है आरआरएनए का, larger sub unit smaller sub unit, दोनों जुड़ा रहता है एमजी टू प्लस के साथ। अमाइनो एसिड लेके टीआरएनए आता है, एंजाइम यूज होता है पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एंजाइम, इससे बन जाता है पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है। कुछ सीक्वेंस जो ट्रांसलेट नहीं होता उसको हम यूटीआर पर कहते हैं। यूटीआर तुम्हारा एफिशिएंट ट्रांसलेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है, यूटीआर तुम्हारा एफिशिएंट ट्रांसलेशन के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। चलो रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन करें, लैक ओपेरॉन पहला, तो देखो भैया आराम से काम करो, देखो यहाँ पे आई रिप्रेसर एमआरएनए बनाएगा, इससे रिप्रेसर बनाएगा, ये ऑपरेटर साइट है, जेड कोड करता है बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए, वाई कोड करता है परमिएज के लिए, ए कोड करता है ट्रांसएसिटाइलेज के लिए। तो जब इंड्यूसर नहीं है जो लैक्टोज है तो ये स्ट्रक्चरल जीन का काम नहीं हो रहा। जब इंड्यूसर आ गया तो बीटा गैलेक्टोसाइडेज, परमिएज और ट्रांसएसिटाइलेज। बीटा गैलेक्टोसाइडेज लैक्टोज को ब्रेक डाउन करेगा ग्लूकोज और गैलेक्टोज में, परमिएज तुम्हारा मेम्ब्रेन परमिएबिलिटी बढ़ाएगा और ट्रांसएसिटाइलेज तुम्हारा डिटॉक्सिफिकेशन करेगा, ठीक है। लास्ट मॉलिक्यूल लैक्टोज के पास है, जब लैक्टोज सारा खत्म हो जाएगा तो रिप्रेसर से लैक्टोज फिर से हट जाएगा और ये वापस ऑपरेटर बाइंडिंग साइट पे चला जाएगा, ठीक है। याद रखना नेगेटिव रेगुलेशन है और इंड्यूसिबल है, ठीक है, इंड्यूसर जो है लैक्टोज है, ठीक। ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट 13 साल का मेजर प्रोजेक्ट था, कंप्लीट हुआ था 2003 में, क्रोमोसोम नंबर 1 2006 में। गोल अलग अलग काम था, बहुत सारा काम, उतना लोड नहीं पड़ना। नॉन ह्यूमन जो यूज किया था हम किसको, ईस्ट का क्लोन निकाले, सेरानोब्रिस एलिगेंस नेमेटोड है, ड्रोसोफिला, प्लांट में राइस और आरबीडीऑप्सिस, इसका भी हम सीक्वेंसिंग निकाले थे। वेक्टर यूज करते थे हम बीएससी और वाईएससी, बैक्टीरिया आर्टिफिशियल क्रोमोसोम और yeast artificial chromosome. Sequencing technique use किया था सैंगर ने, दो तरह का हम काम करते थे, express sequence tag and sequence annotation. पूरा सीक्वेंस निकालना है तो सीक्वेंस एनोटेशन, कुछ सीक्वेंस निकालना है तो एक्सप्रेस सीक्वेंस टैग, ठीक है। सैलिएंट फीचर, इतना जीन है, 30,000 बेस होता है, क्रोमोसोम 1 के पास 2968, वाई के पास 231, ठीक है। 1.4 मिलियन लोकेशन था जो सिंगल बेस डिफरेंस शो करता था, इसको हम स्निप्स कहते थे। ये हेल्प करता था हमको डीएनए पॉलीमॉर्फिज्म देखने में। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग 99.9% बेस सीक्वेंस सेम है, तो क्या होता था, हम यही पॉलीमॉर्फिज्म देखते थे, तो जहां पे हाई डिग्री ऑफ पॉलीमॉर्फिज्म है उसी को लेके करते थे। इसको हम वीएनटीआर कहते हैं, जिसको variable number time to repeat कहते हैं। वीएनटीआर तुम्हारा class of micro satellite, mini satellite है, ठीक है। वीएनटीआर तुम्हारा क्लास ऑफ मिनी सैटेलाइट है। प्रोसेस डेवलप किया था एलिक जेफरी ने, ठीक है। It includes isolation of DNA, digestion of DNA by restriction endonuclease, separation by gel electrophoresis, फिर इसको ट्रांसफर किए सदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक से, फिर उसके बाद हाइब्रिडाइजेशन किए यूजिंग वीएनटीआर प्रोब, और उसके बाद ऑटो रेडियोग्राफी से हम मिलाए कि मिल रहा है कि नहीं, नंबर ऑफ टैंडम रिपीट्स कितने हैं। हो गया चैप्टर का द एंड, ठीक है, ठीक है बेटा, क्लियर क्लियर एकदम दिमाग में सब घूम गया। चलिए बहुत बढ़िया। अब आते हैं evolution, अब आते हैं evolution. नहीं नहीं ब्रेक भैया इस, इस वीडियो में ब्रेक नहीं मिलेगा भाई, 3 घंटे का भाई, हम भी घर जाके डिनर करेंगे, तुम लोग के चक्कर में हम रहेंगे, पहले खत्म कर देंगे उसके बाद ब्रेक मिलेगा। हम्म। मतलब एकदम सत्यनारायण कथा के नहीं वैसे पढ़ाते, जैसे मंदिर में पुजारी से वैसे एक तरफ से शुरू करता है खत्म कर देता है, लग रहा है ना पूरा बायो का किताब वर्बली बोल दिए हैं। हम्म। चलो evolution बचा है, ह्यूमन एथोरिटी, दो बड़े चैप्टर हैं, उसके बाद सब चिंटू चिंटू छोटे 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 चैप्टर हैं, ठीक है। उसके बाद सब सारे छोटे छोटे चैप्टर हैं, तो आराम आराम से खत्म हो जाएगा, ठीक है। जैसे biotechnology 1 2, फिर उसके माइक्रो, सब 3 तो ऐसे चैप्टर जो 5-5 मिनट में निपटाएंगे, ठीक है। कल एकदम फुल ऑन रेस्ट है, कल लोड नहीं है ना। हम्म, देखो ये खाया, इसी से मेरा गला का थोड़ा तानपुरा ठीक रहता है।
अब मेरा अंडरग्राउंड में वक्त आ गया, सही बात है, हो जाओ अंडरग्राउंड बेटा, ठीक है, कोई नहीं, हम छिपा लेंगे तुम लोग को, तुम का एग्जाम देके आओ ना, अंडरग्राउंड हम कर देंगे, लोड नहीं है। अरे यार इज इट सफिशिएंट वाले बच्चे मत पूछो, अभी भी पूछोगे इज इट सफिशिएंट, कोई और दूसरा ऑप्शन है, कोई और रात में आके तुमको पढ़ा देगा कि हम्म? हाँ कल ओनली चिंटू नोट्स, कल आप अपना पूरा दिन चिंटू के साथ बिठाइए। ये चिंटू चिंटू क्या है, ये चिंटू चिंटू, हाँ हाँ। जेनेटिक्स समझ नहीं आया तो फिर से डिटेल, बेटा आप क्या समझोगे, आप कुछ समझने के लिए रहा नहीं, ठीक है, अभी समझने उमझने वाला काम मत करो, सब ऊपर से जाएगा, ठीक है, आज भूल जाओ, जितना समझ रहे हो इतना अच्छा है, कुछ तो गया होगा ना, कुछ रटने वाला तो गया होगा कि अच्छा तीन तरह का आरएनए पॉलीमरेज होता है, सर बोले थे, अच्छा ऑप्शन एलिमिनेशन में काम आ जाएगा, चमक जाएगा, ठीक है, अब समझने उमझने का टाइम गया। चल आओ आओ evolution कर लें, evolution करें फिर गप्पे शप्पे करेंगे थोड़ा। चल evolution की बात करें, कल क्या करें उस पर रात में वीडियो बना देंगे, ठीक है, कितने बजे पॉटी जाना है कल, कितने बजे सोना है, कितने बजे उठना है, सब पे बना, बना देंगे, ठीक है। Evolution, origin of universe, 20 billion years old तुम्हारा यूनिवर्स है, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी यूनिवर्स का ओरिजिन बताता है, तो बोला क्या, गैसियस एक्सपेंशन हुआ, यूनिवर्स तुम्हारा हो गया, उसके बाद गैसेस कंडेंस कर गया, गैलेक्सी बन गया, हमारा अर्थ जो है 4.5 बिलियन ईयर्स अगो बना, ठीक है। तो ये life 500 millions after formation of, मतलब 4 बिलियन ईयर्स अगो लाइफ आया, ठीक है। ओरिजिन ऑफ लाइफ, पहला थ्योरी ऑफ स्पॉन्टेनियस जनरेशन, भाई बोला कि एबायोटिक चीज से लाइफ तुरंत आ गया, ठीक है, वॉन एलमोंट वगैरह ने बोला था, ठीक है। दूसरा theory of biogenesis, living thing से लाइफ आया, explained by Redi's experiment, Spallanzani experiment और लुइस पास्चर। तो स्पॉन्टेनियस जनरेशन को इसने डिसमिस कर दिया था, ठीक है। फिर आया ओपेरिन हेल्डेन हाइपोथेसिस, जिसमें दो तरह का बात कहा, बोला केमिकल evolution और बायोलॉजिकल evolution दोनों हो रहा है। Oparin of Russia and Haldane of England, JBS Haldane for England. तो क्या क्या बोला कि प्रिमिटिव अर्थ में हाई टेम्परेचर था, अर्थ एटमॉस्फेयर रिड्यूसिंग था और खूब सारा लाइटनिंग होता था, तो इससे क्या हो गया, इससे गैसियस बने, ऑर्गेनिक वो बने, ठीक है। याद रखिएगा 800 डिग्री सेल्सियस, मीथेन, अमोनिया और हाइड्रोजन का ratio two is to one is to two था। देखो यार ये कहीं कहीं वेरी करता है, कुछ किताब में कुछ और लिखा हुआ है, ठीक है। First non cellular form of life could have originated 3 billion years back, it can be giant molecules, ठीक है। तो ओपेरिन डिस्कवर किया था सीओ सर्वेट, एनसीईआरटी में तुम्हारा नहीं है, भूल जाओ, ठीक है। और सिडनी फॉक्स किया था तुम्हारा प्रोटीनॉइड्स, बट माइक्रोस्फेयर्स, बट छोड़ो मारो गोली, ठीक है। एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया एस एल मिलर ने, यूरे और मिलर ने इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव किया and they collected amino acid, ठीक है। चलिए evidences of evidence, evidences of evolution देखो, पहला palaeontological evidences, fossils, comparative anatomy and morphology, homologous organ, origin similar है, फंक्शन डिफरेंट है, तो ये डाइवर्जेंट evolution शो करते हैं और इसको होमोलोगी कहते हैं। कॉमन एंसेस्ट्री है। Example whale, bat, cheetah, human, four limbs, ठीक है। वर्टिब्रेट ब्रेन और heart, thorns and tendrils of bougainvillea and cucurbita, ये सारे होमोलोगस ऑर्गन हो गए। Analogous organ, different origin, same function, convergent evolution show करता है, दे शेयर सेम हैबिटेट, ठीक है। Example eye of octopus and mammals, flipper of penguins and dolphin, sweet potato and potato, ठीक है। इतने एग्जांपल एनसीईआरटी में दिया वो हमने कर लिया, ठीक है। हाँ बेटा एमबीबीएस अब्रॉड पे वीडियो बनाएंगे ना, तुमको यूक्रेन ही भेजेंगे इस बार, है ना, जाना जाके लड़के आना तुम, यूक्रेन भेजेंगे तुमको बढ़िया से एकदम। अभी जाना इनको विदेश, कॉलेज है मेरा भी खाली है वहां पे, भेजते हैं, जाना एक आध तोप खाना, फिर मजा आएगा। अब evidences from biochemistry and chemical physiology, ठीक है। Similarities in proteins and genes performing diverse organism concludes to common ancestry, ठीक है, ये दिखा दिया, ठीक। फिर evidences from natural selection, natural selection क्या भैया, बिस्टन बीटुल एरिया नेचुरल सिलेक्शन क्या, पेपर्ड मॉथ था, डार्क कलर इंडस्ट्रियल इवोल्यूशन के बाद उसका जिंदगी बढ़िया हो गया, लाइट कलर का इंडस्ट्रियल इवोल्यूशन के पहले, ठीक है। कार्बोन एरिया नहीं था, बीटुल एरिया था, ठीक है। चलो, however after industrial revolution the proportion was reverse, तो इसको it is an example of, इसको हम कहते हैं इंडस्ट्रियल मेलेनिज्म, ठीक है। During post industrialisation the tree trunks became dark, तो नेचर उसको सेलेक्ट करता है, ठीक है। It is an example of natural selection, ठीक। एंथ्रोपोजेनिक evolution, इंसान की वजह से, इसको हम कहते हैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन, ठीक है। तो एंटीबायोटिक्स और ड्रग रेजिस्टेंट organism डेवलप हुए, ठीक है। दूसरा, evolution is not a directed process, it is a stochastic process, मतलब कि प्रोग्रेसिव evolution भी हो सकता है, रेट्रोग्रेसिव evolution भी हो सकता है। प्रोग्रेसिव मतलब सिंपल टू कॉम्प्लेक्स और रेट्रोग्रेसिव मतलब कॉम्प्लेक्स टू सिंपल, ठीक है।
बायोजियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन तुम्हारा अलग अलग बायोजियोग्राफी में आ गया। एडेप्टिव रेडिएशन क्या होता है? अगर ज्योग्राफिकल आइसोलेशन हो रहा है, ठीक है, और फूड रिसोर्सेज लिमिटेड है, तो organism दूसरे हैबिटेट से चला जाता है, उसको हम एडेप्टिव रेडिएशन कहते हैं। The process of evolution of different species in a given geographical area starting from a point and radiating to other areas of geography is called adaptive radiation, ठीक है। एग्जाम्पल तुम्हारा एडेप्टिव रेडिएशन का ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स और डार्विन फिंचेस। याद रखिएगा, दो एडेप्टिव रेडिएशन अगर साथ हो रहा है एक जगह पे तो वो दोनों आपस में कन्वर्जेंट होते हैं, ठीक है। वैसे adaptive radiation divergent evolution show करते हैं, बट दो एडेप्टिव रेडिएशन जो है वो कन्वर्जेंट evolution शो करते हैं, हाँ, ठीक है। तो convergent evolution, adaptive convergent, one more than one adaptive radiation occur to have occurred in an isolated geographical area, इसको कन्वर्जेंट evolution कहते हैं। Example Australian marsupial and placental mammals. चलिए, थ्योरी ऑफ लमार्किज्म, बाप रे लमार्किज्म का स्पेलिंग क्या डाला है मेरे टीम में, ठीक है, लमार्किज्म, ठीक है। क्या पहला, before Darwin French naturalist Lamarck said that evolution of life form has occurred by use and disuse of organ, ठीक है। एग्जांपल ऑफ जिराफ बोला, बोला जिराफ का गर्दन ऊपर वाला खा रहा था तो तुम्हारा उसका गर्दन लंबा हो गया, ठीक है, बट अगेन इसको कोई नहीं मानता। फिर आया डार्विनिज्म, डार्विन ने बोला थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन, क्या बोला, फिटनेस ऑफ इंडिविजुअल बोला, and by fitness he meant reproductive fitness, ठीक है। अल्फ्रेड वॉलेस भी सिमिलर कंक्लूजन पे पहुंचे एज कंपेयर टू डार्विन, ठीक है। डार्विन का काम थॉमस माल्थस से बहुत इन्फ्लुएंस था, थॉमस माल्थस population पे काम करते थे, उन्होंने बोला कि फूड रिसोर्सेज लिमिटेड है जिसकी वजह से कंपटीशन होगा, ठीक है। तो उसके बाद अल्फ्रेड वॉलेस ने काम किया था मलय आर्चिपिलागो पे, ठीक है। तो इन्होंने क्या बोला, branching descent and natural selection are the two key concept of Darwinian theory of evolution. Branching descent and natural selection are the two key concept for Darwinian theory of evolution. चलिए, म्यूटेशनल थ्योरी ह्यूगो डिवराइज ने दिया था। ह्यूगो डिवराइज वर्क किए थे इवनिंग प्रिमरोज ओनिथेरा लमार्कियाना पे। इन्होंने बोला म्यूटेशन रैंडम होता है, डायरेक्शनल लेस होता है, ठीक है। डार्विन ने बोला म्यूटेशन स्मॉल और डायरेक्शनल होता है। सिंगल स्टेप लार्ज म्यूटेशन को सॉल्टेशन बोलते हैं, सिंगल स्टेप लार्ज म्यूटेशन को सॉल्टेशन बोलते हैं, ठीक है। अब आते हैं हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम। इन्होंने बोला कि sum of the allelic frequency हमेशा कांस्टेंट होगा, तो इन्होंने बोला P plus Q equal to one, P plus Q allele दिखाता है, P square plus two P Q plus Q square equal to one, P square तुम्हारा कैपिटल ए कैपिटल ए दिखाता है, टू पी क्यू तुम्हारा कैपिटल ए स्मॉल ए दिखाता है, हेटेरोजाइगस दिखाता है, और Q small A small A दिखाता है तुम्हारा क्यू स्क्वायर, ठीक है। हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम किस पे किस पे फैक्टर्स पे काम करता है? पहला जीन माइग्रेशन या जीन फ्लो नहीं होना चाहिए, there should be no gene migration. लिखो क्या हो गया। हार्डी विनबर्ग थ्योरम किस पे काम करता है? There should be no gene migration और जीन फ्लो। जेनेटिक ड्रिफ्ट भी नहीं होना चाहिए। जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है? Sudden change in the allelic frequency is called genetic drift, और जेनेटिक ड्रिफ्ट हमेशा स्मॉल population पे होता है, ठीक है। तो जीन माइग्रेशन नहीं होना चाहिए, जेनेटिक ड्रिफ्ट नहीं होना चाहिए, म्यूटेशन नहीं होना चाहिए, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन नहीं होना चाहिए, नेचुरल सिलेक्शन नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Large population and random mating. क्या होना चाहिए? लार्ज population और रैंडम, क्या होना चाहिए? Large population and random mating, ठीक है। चलिए, natural selection can also lead to stabilization, directional and disruptive. तो देखो अगर पीक नैरोअर हो रहा है और टू पी क्यू को सपोर्ट कर रहा है, हेटेरोजाइगस इंडिविजुअल की आबादी सबसे ज्यादा है, तो तुम्हारा स्टेबलाइजिंग है। अगर किसी एक डायरेक्शन में शिफ्ट हो रहा है तो डायरेक्शनल है। अगर दोनों ऑपोजिट वाले कर रहे हैं और बीच वाले को कोई नहीं पूछ रहा तो डिसरप्टिव है, तो डिसरप्टिव है, ठीक है। चलिए अगला, अगला आते हैं ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution. अगला आते हैं ब्रीफ अकाउंट evolution. सर क्या ये बोलना सही होगा P square plus Q square equal to one? नहीं डॉक्टर साहब, ये बोलना सही नहीं होगा। P square plus two P Q plus Q square equal to one बोलना सही होगा, है ना। ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ evolution देखो, 2000 साल million years ago first cellular life form, ठीक है। By the time 500 million years ago invertebrates, jawless fish 350, seaweeds and few plant 320, ठीक है। Chlorophyte give rise to bryophytes and tracheophyte ancestors पे आया है। Tracheophytes give rise to Zosterophyllum and Rhyna type, ठीक है। सिलिटॉन, Psilophyton common ancestor for sphenophyte, ferns, progymnosperms and gymnosperms, याद रखिएगा। सिलियोफाइटन से तुम्हारा जिम्नोस्पर्म्स बना, ठीक है। Seed fern gives rise to cycas and angiosperms, ठीक। इन 1938 साउथ अफ्रीका में एक फिश कॉज हुआ था जिसका नाम सियोलिन था, जो एक्सटिंक्ट कमाना जा रहा है, ठीक है। Amphibian evolve into reptiles, fish like reptile Ichthyosaurus, land reptile सबसे बड़ा था टीरेक्स, टायरानोसोरस रेक्स, कार्निवोर था, ठीक है।
20 फीट का हाइट था और बहुत बड़ा दांत था। 65 मिलियन ईयर्स एगो डायनासोर सडनली खत्म हो गया। पहला मैमल श्रू था, फॉसिल बहुत छोटे साइज के थे। When reptile came down, mammal took over the earth due to continental drift. South America and North America join कर गया, तो इसलिए South America fauna was dominated by North America fauna. But Australia अलग था, तो इसलिए ऑस्ट्रेलिया में मार्सुपियल्स जिंदा बच गया। ठीक है, बढ़िया। चलिए evolution ऑफ मैन। ड्रायोपिथिकस 15 साल पहले, रामापिथिकस 15 साल पहले। Dryopithecus was more ape like, Ramapithecus was more man like. ठीक है, मैन लाइक प्राइमेट 3 से 4 मिलियन ईयर्स अगो, 4 फीट टॉल था। Australopithecus 2 million years ago, use stone weapons और हर्बीवोरस था, मतलब मीट नहीं खाता था। Homo habilis first human like, did not eat meat, 650 CC. Homo erectus 1.5 million years ago, Java man और पीकिंग मैन। निएंडरथल 1 लाख से 40,000 साल पहले सेंट्रल एशिया में buried their dead one. Cro Magnon man सबसे ज्यादा क्रेनियल कैपेसिटी इसका था। होमोसेपियंस 75,000 से 10,000 साल पहले। Modern man cranial capacity 1400 CC. Prehistoric cave art तुम्हारा 18,000 साल पहले। एग्रीकल्चर तुम्हारा 10,000 साल पहले। ठीक है, 1450, सॉरी 1450। ठीक है, याद है भीमबेटका में तुम्हारा जो केव आर्ट था भीमबेटका। ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ, इंसान मॉडर्न मैन 1450 और निएंडरथल 1400। क्लियर हो गया, हो गया। चलिए ह्यूमन एंड्रॉइड आखिरी बड़ा चैप्टर है, उसके सब चिंटू छाप छोटे चैप्टर है। ठीक है, आखिरी बड़ा चैप्टर है, फिर उसके छोटे छोटे चैप्टर है। 50% कंप्लीट कर लिए हम लोग। मत देना कल, कल मॉक टेस्ट भी नहीं देना है, कल कुछ नहीं करना, कल चिल मोड। ठीक है, कल चिल मोड है, कल कुछ नहीं करना। ठीक है, कल बताएंगे क्या करना है, अभी अभी इसके बाद वीडियो डाल देंगे कि कल क्या करना है। ठीक है, कितना बजा अभी? 10 ही बजा ना, इसके बाद 15 मिनट का एक वीडियो डाल देंगे कल क्या करना है। आ जाओ, ह्यूमन हेल्थ डिजीज आओ।
Blood circulation, William Harvey. Disease दो तरह के हैं, infectious disease, non infectious disease. Infectious में कंटेजियस हो गया, नॉन कंटेजियस, ठीक है। इन नॉन इन्फेक्शियस में कैंसेरियस, डिफिशियंसी, एलर्जिक और एडिक्शन अलग अलग होता है, ठीक है। वायरल डिजीज में आ जाओ, देखो genital herpes, herpes simplex, genital warts, human papilloma virus, yellow fever, flavi virus, dengue, arbo virus, chikungunya और डेंगू दोनों एडिस इजिप्टस से, और इंसेफेलाइटिस तुम्हारा एडिस मॉस्किटो से ही आता है, ठीक है। कॉमन कोल्ड, राइनोवायरस, राइनाइटिस, ठीक है। AIDS, acquired immunodeficiency virus, HIV, ठीक है, याद रखिएगा एचआईवी में सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है, दो कॉपी, ठीक है, प्रोटीन कोट होता है और तुम्हारे एंजाइम्स होते हैं तुम्हारे इंटीग्रेज और प्रोटीएज। सेक्सुअल कॉन्टैक्ट के थ्रू, ट्रांसफ्यूजन के थ्रू, शेयरिंग नीडल और infected mother to child through placenta. After infection HIV enter करता है मैक्रोफेज में, मैक्रोफेज में डेवलप करता है, इसलिए इसको हम एचआईवी फैक्ट्री कहते हैं। अटैक करता है हेल्पर टी सेल को, अटैक करता है हेल्पर टी सेल को। डायग्नोस्टिक टेस्ट एचआईवी के लिए एलाइजा है, एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। कौन सा ब्लॉट टेक्निक होता है? वेस्टर्न ब्लॉट टेक्निक होता है, ठीक है। एड्स प्रिवेंट के लिए इंडिया में ऑर्गेनाइजेशन है नाको, नेशनल एड्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। एक दिसंबर होता है तुम्हारा वर्ल्ड एड्स डे, ठीक। Bacterial disease Neisseria gonorrhoeae, tuberculosis mycobacterium tuberculosis, plague Yersinia pestis, जो फ्लाई होता है जिनोप्सिला या रैट फ्लाई कहते हैं। Diphtheria Corynebacterium diphtheriae, cholera Vibrio cholerae, syphilis Treponema pallidum और ट्रैकोमा क्लेमिडिया ट्रैकोमियासिस, ठीक। बैक्टीरियल डिजीज में देख लो typhoid, Salmonella typhi, contaminated food and water, ठीक है, कंफर्मेशन टेस्ट, विडाल टेस्ट, ठीक है। एक्सट्रीम केस में इंटेस्टाइनल परफोरेशन हो जाता है। Pneumonia, Streptococcus pneumonia and Haemophilus influenzae, alveoli में इफेक्ट करता है, फीवर, चिल्स, कफ होता है, एक्सट्रीम केसेस में ग्रेइंग ऑफ नेल्स हो जाता है, ठीक है। मलेरिया, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम वाइवैक्स सबसे कॉमन होता है, प्लाज्मोडियम फैल्सिफेरम जो मैलिग्नेंट मलेरिया कॉज करता है सबसे ज्यादा फेटल होता है। दो होस्ट चाहिए, ह्यूमन और मॉस्किटो। इन्फेक्टिव स्टेज स्पोरोजॉइट होता है, स्पोरोजॉइट लिवर में जाता है, लिवर में रिप्रोड्यूस करता है, फिर ब्लड में जाता है, ब्लड में सेक्सुअल और एसेक्सुअल स्टेज वो दोनों होता है और इससे गैमीट्स बनता है। गैमीट्स मॉस्किटो के गट में जाता है, मॉस्किटो गट में इसका फर्टिलाइजेशन होता है और यहां से फिर बन जाता है। जब आरबीसी रप्चर करता है तो टॉक्सिक सब्सटेंस रिलीज होता है, जिसको हीमोजोइन कहते हैं, इसलिए फीवर और चिल्स आता है। Sexual stage develops in RBC, fertilization gut में होता है और उसके बाद इन्फेक्टिव स्टेज सलाइवरी ग्लैंड में चला जाता है, ठीक है।
ट्रीटमेंट के लिए क्यूनिन यूज करते हैं हम मॉस्किटो के ट्रीटमेंट के लिए, चिचोना बार्क से क्यूनिन यूज करते हैं। मॉस्किटो लार्वा को फीड करते हैं हम गैम्बूसिया फिश से, जो खा जाता है मॉस्किटो को। Fungal disease, ringworm cause by fungus, Trichophyton, Epidermophyton और माइक्रोस्पोरम, ठीक है। Helminthic disease, ascariasis, roundworm ascariasis, ठीक है। इसमें intestinal bleeding, muscular pain, fever, anaemia and blocking of intestinal passage होता है। Filariasis, Wuchereria bancrofti and Wuchereria malayi, female Culex mosquito से लोअर लिम्ब पे इफेक्ट करता है, स्क्रोटल सैप पे इफेक्ट करता है, जो क्रॉनिक डिजीज कॉज करता है। चलिए चलो आगे अब आते हैं नॉन इन्फेक्शियस डिजीज। कैंसर क्या होता है भैया? कॉन्टैक्ट इनहिबिशन एक टेक्निक होता है। क्या? प्रोटो ऑन्कोजीन और ट्यूमर सप्रेसर जीन के बीच में आपस में प्यार है, दोनों के आपस में भाईचारा है, इसको हम कॉन्टैक्ट इनहिबिशन कहते हैं। When this contact inhibition is lost, इससे ट्यूमर बनता है। दो तरह का ट्यूमर होता है, बेनाइन ट्यूमर अगर एक जगह ग्रो कर रहा है तो बेनाइन है, अगर स्प्रेड कर रहा है या मेटास्टेसिस शो कर रहा है तो उसको मैलिग्नेंट ट्यूमर कहते हैं। मैलिग्नेंट ट्यूमर ही कैंसर कॉज करता है, बेनाइन ट्यूमर नॉन कैंसरस होता है। तो this property is called metastasis. Treatment, surgery, radiotherapy, chemotherapy और इम्यूनोथेरेपी। डायग्नोस्टिक टेस्ट कैसे करते हैं? कैंसर का कॉज पहले आयोनाइजिंग रेडिएशन, एक्सरे और गामा, नॉन आयोनाइजिंग में यूवी रेस, ठीक है। Diagnostic test, biopsy, bone marrow test, radiography, CT और एमआरआई। सीटी स्कैन तुम्हारा कंप्यूटर टोमोग्राफी और एमआरआई तुम्हारा मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, ठीक है। चलो कैंसर खत्म। <clears throat> अगला इम्यूनिटी, इनेट, एक्वायर्ड, चार टाइप का बैरियर, फिजिकल, फिजियोलॉजिकल, सेल्यूलर और साइटोकाइनिन। साइटोकाइनिन में इंटरफेरॉन, सेल्यूलर में पीएमएनएल पॉलीमॉर्फोन्यूक्लियर ल्यूकोसाइट्स और मैक्रोफेजेस, ठीक है। ये नॉन फैगोसाइटोसिस में तुम्हारा एनके सेल्स आता है, ये नॉन फैगोसाइटोसिस होता है, नॉन फैगोसाइटोटिक तुम्हारा एनके सेल्स आता है। फिजियोलॉजिकल में एसिड इन स्टमक, सलाइवा और टीयर्स फ्रॉम आईज। फिजिकल में स्किन और म्यूकस, ठीक है। एक्वायर्ड इम्यूनिटी में टी लिम्फोसाइट्स आया जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी दिखाएगा सीएमआई, और बी लिम्फोसाइट आया जो एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी दिखाएगा that is A M I. जो एंटीबॉडी मीडिएटेड इम्यूनिटी दिखाएगा दैट इज ए एम आई, ठीक है। Innate immunity non specific, physical barrier बात कर लिए, फिजियोलॉजिकल बात कर लिए, सेल्यूलर बात कर लिए, साइटोकाइनिन बात कर लिए, ठीक है। एक्वायर्ड में प्राइमरी रिस्पॉन्स स्लो होता है, कौन सा एंटीबॉडी रिलीज होता है, आईजीएम। सेकेंडरी रिस्पॉन्स या एमनेस्टिक रिस्पॉन्स में मेमोरी याद रहता है, तो इसलिए इसका रिस्पॉन्स बहुत फास्ट होता है। ये बेस्ड होता है मेमोरी पे, ठीक है। दो तरह के लिम्फोसाइट है, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट, ठीक है। टी लिम्फोसाइट में आ गया जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी कराएगा, कौन कौन सा है, helper T cells, killer T cells, memory T cells और सप्रेसर टी सेल, ठीक है। ये चार तरह के होते हैं जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी कराता है, ठीक है। एंटीबॉडी इम्यूनिटी इम्यूनिटी कराता है, एंटीबॉडी, एंटीबॉडी जो है H two L two molecule से डिटरमाइन होता है। तो ये देखो, ये एंटीजन बाइंडिंग साइट है, ये तुम्हारा कांस्टेंट चेन है और ये तुम्हारा वेरिएबल चेन है, है ना, वेरिएबल चेन और कांस्टेंट चेन, ठीक है। दोनों जुड़ा होता है डाइसल्फाइड से। तो ये तुम्हारा हैवी है, ये तुम्हारा लाइट है, हैवी चेन और लाइट चेन, हैवी चेन और लाइट चेन। चलो आगे बढ़ते हैं। Types of acquired immunity, active, passive. अगर हम एंटीबॉडी मेरा बॉडी प्रोड्यूस कर रहा है तो तुम्हारा एक्टिव इम्यूनिटी है, रेडीमेड एंटीबॉडी है तो पैसिव इम्यूनिटी है, रेडीमेड एंटीबॉडी है तो पैसिव इम्यूनिटी है। वैक्सीनेशन और इम्यूनाइजेशन क्या हुआ, मेमोरी के बेस पे होता है, ठीक है। वैक्सीनेशन और immunisation, Edward Jenner father of vaccination थे, ठीक है। ऑटो इम्यूनिटी, अगर मेरा सेल ही मेरे सेल पे अटैक कर रहा है तो उसको ऑटो इम्यूनिटी कहते हैं। जैसे रूमेटाइड आर्थराइटिस हमने ऑलरेडी किया है, माइस्थीनिया ग्रेविस हमने ऑलरेडी किया है, ग्रेव डिजीज हमने ऑलरेडी किया है। एक और जोड़ दो, हैशिमोतो, हैशिमोतो में थायराइड ग्लैंड पे अटैक होता है, हैशिमोटो, ठीक है। एलर्जी, अगर हाइपर रिस्पॉन्स शो कर रहा है, ठीक है, जैसे तुम्हारा आ गया इसमें हे फीवर, फीवर अगर एक्सेस केस में हो जाता है तो उसको हम कहते हैं एनाफिलैक्टिक शॉक। तो इसमें क्या होता है, एपिनेफ्रिन देना होता है, विच इज अ वैसोकंस्ट्रिक्टर, ठीक है। इम्यून सिस्टम और बॉडी की बात करेंगे तो lymphoid organ, primary lymphoid organ, bone marrow thymus, secondary lymphoid organ, Peyer patches, lymph node, appendix, spleen और टॉन्सिल्स, ठीक है। फिर लिम्फॉइड टिश्यू हो गया, लिम्फॉइड सेल्स हो गया और एंटीबॉडीज रिलीज कर दिया। माल्ट सेकेंडरी लिम्फॉइड ऑर्गन होता है, 50% ऑफ द लिम्फॉइड ऑर्गन जो है माल्ट ही होता है, 50% ऑफ लिम्फॉइड ऑर्गन जो है माल्ट ही होता है, ठीक है।
चलिए अब अल्कोहल और ड्रग अब्यूज पे बात करते हैं। ड्रग अब्यूज में यहाँ लिम्फॉइड ऑर्गन डाल दिया इन्होंने। ओपोइड्स, ठीक है, ओपोइड्स में आ गया तुम्हारा मॉर्फिन, हेरोइन, कहां से? पेपेवर सोमनीफेरम, कहां अटैक कर रहा है? जीआई ट्रैक्ट और सीएनएस, ठीक है। Cannabinoids, cannabis sativa, marijuana, hashish, चरस, गांजा, ठीक है। ये कहां एक्ट किया? सीवीएस और CNS. Coca alkaloid, Erythroxylum coca, cocaine, coke और क्रैक, ये स्टिमुलेंट है, ठीक है। बाकी दोनों डिप्रेसेंट थे और तुम्हारा यहां पे कैनाबिनॉइड से हेलुसिनेशन भी होता है, ठीक है। टोबैको, निकोटीन, निकोटीन तुम्हारा वेजो कंस्ट्रिक्टर होता है तो बीपी बढ़ाता है, ठीक है। अल्कोहल, इससे लिवर सिरोसिस होता है, ठीक है। इनलार्जमेंट ऑफ क्लिटोरिस होगा, वॉइस आपका हेवी आ जाएगा, गायनेकोमैस्टिया आ जाएगा मेल्स में, है ना। तो अल्कोहल से ये सब चीजें होती हैं, ठीक है। तीन और है, बार्बिट्यूरेट सेडेटिव्स, ठीक है। दूसरा बेंजोडाइजेपिन, एंटी एंजाइटी, इसमें ड्राउजीनेस कम हो गया, और एम्फीडेपामीन, ये तुम्हारा शक्तिमान ड्रग होता है, ठीक है, ये स्टिमुलेंट है। तो this is use for patient to cope up with mental illness, ठीक है। फिर एलएसडी, ये fruiting body of fungus Claviceps से होता है, ये हेलुसिनोजन है, ये क्या है? हेलुसिनोजन है। चलिए, कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? बताइए मालिक, कोई दिक्कत यहां तक? चलिए बढ़िया बात, ये हुआ ना बात। चलिए अब आते हैं स्ट्रेटजी ऑफ फूड। अब एकदम चिल मोड पे आ जाओ, ठीक है। ऐसे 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 करके पलंग पे ऐसे करके बैठ जाओ, ठीक है, एकदम चिल मोड, अब खत्म हो जाएगा, ठीक है। Half of the battle is won, more than half, है ना, ठीक है। एकदम मतलब मेन प्लेयर सब आउट हो गया, अब ऐसे टेल टेल एंडर सब बचा हुआ है, ठीक है। फटाफट निपटाते हैं सबको।
कोफेन इंटरफेयर करता है विथ न्यूरो रिसेप्टर डोपामिन, ठीक है, इससे इंटरफेयर करता है। चलो ठीक है, आओ अब एक घंटा और लगेगा आई थिंक, उससे ज्यादा नहीं लगेगा। चलो स्टडी ऑफ फूड प्रोडक्शन, कुछ नहीं भैया, animal husbandry, dairy farm management, poultry, apiculture. Apiculture तुम्हारा क्या हो गया, Apis indica most common चीज। फिशरीज में तुम्हारा आ गया edible fish, fresh water rohu, catla, common carp, और मेराइन में sardine, hilsa, mackerel and pomfret, ठीक है। एनिमल ब्रीडिंग, इनब्रीडिंग, इनब्रीडिंग मतलब क्या हुआ, आपस में ब्रीड करा रहे हैं। आउटब्रीडिंग में आउट क्रॉस मतलब same breed four to six generation different. Cross breeding तुम्हारा दो ब्रीड के बीच में, हिसारडेल किसमें था, merino ram and Bikaneri ewes, ठीक है। इंटरस्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन म्यूल, हॉर्स और डंकी के बीच में हो गया तो म्यूल, ठीक है। करते कैसे हैं, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, अगर सीमेन इंट्रोड्यूस करें सर्विक्स ऑफ अ फीमेल में, ठीक है, और एमओईटी करते हैं, मल्टीपल ओव्यूलेशन एम्ब्रियो ट्रांसफर। तो क्या होता है कि हम एफएसएच लाइक एक्टिविटी देते हैं जिससे सुपर ओव्यूलेशन होता है, उसके बाद फर्टिलाइजेशन करा देते हैं और एक को रिकवर करते हैं नॉन सर्जिकली और मदर में ट्रांसफर कर देते हैं, सरोगेट मदर में ट्रांसफर कर देते हैं, तो इससे हार्ट साइज जल्दी इंक्रीज होता है, ठीक है। ठीक, ये आ गया तुम्हारा पूरा इधर। डेयरी फार्म मैनेजमेंट देख लिया आपने, पोल्ट्री फार्म, बी कीपिंग और फिशरीज, ठीक है। और कहीं से सवाल इसमें आता नहीं है। तो इनब्रीडिंग डिप्रेशन को दूर करने के लिए हम आउट क्रॉस या आउट ब्रीडिंग कर सकते हैं। चलिए, प्लांट ब्रीडिंग, ग्रीन रिवॉल्यूशन, ठीक है, green revolution M S Swaminathan India में किया था, ठीक है। वीट ग्यारह मिलियन से पचहत्तर मिलियन टन हो गया। ICMWI, international centre for wheat and maize development, Mexico, ठीक है। Norman E Borlaug semi dwarf variety of wheat develop किया। High yielding disease resistant Sonalika and Kalyan Sona, Sonalika and Kalyan Sona, ठीक है। Rice IRRI IR eight and Taichung native one Taiwan. International rice research institute Philippines, Jaya Ratna semi dwarf variety India का राइस है, ठीक है। Jaya Ratna semi dwarf variety India का राइस है। Sugar cane, Saccharum barberi North India poor sugar content, Saccharum officinarum South India high sugar content.
तो हम सेक्चरम ऑफिसिनेरम को कोशिश करते हैं इंडिया में ग्रो करने का। चलो, plant breeding for disease resistance क्या क्या है? Fungus, brown rust of wheat, red rot of sugar cane and late blight of potato. Cause by bacteria, black rot of crucifers, cause by virus, tobacco mosaic virus and turnip mosaic virus. Method for breeding for disease resistance, conventional breeding method और हाइब्रिडाइजेशन और म्यूटेशनल ब्रीडिंग। म्यूटेशनल ब्रीडिंग में मूंग बीन इस पे सवाल आया हुआ है, yellow mosaic virus and powdery mildew के लिए, ठीक है। Yellow mosaic virus in bhindi was transfer to wild species, result to a new variety Pravani Kranti, ठीक है। तो येलो मोज़ेक वायरस इन भिंडी के लिए प्रवानी क्रांति याद रखिएगा, ठीक है। भिंडी के लिए प्रवानी क्रांति और मूंग बीन भी येलो मोज़ेक वायरस से रेजिस्टेंस याद रखिएगा, ठीक है। Resistance to jassids in cotton, cereal leaf beetle in wheat, in wheat solid stem lead to non preference of stem saw fly, ठीक है। इंप्रूव्ड फूड क्वालिटी में तुम्हारा आ गया क्या क्या, बायोफोर्टिफिकेशन, हिडन हंगर को दूर करता है, ठीक है। तो मेज हाइब्रिड है विच इज रिच इन, इसका नाम है मेज हाइब्रिड का प्रोटीन और शक्ति, it is rich in lysine and tryptophan. Atlas 66 wheat variety high protein content, ठीक है। IARI Indian agriculture research institute ये सब काम कराता है। Vitamin A enrich rice, cotton, carrot, spinach and pumpkin, vitamin C enrich bitter gourd, bathua and mustard, ठीक है। ये फूड क्वालिटी के लिए हो गया, ठीक है। अब उसके बाद वो आ गया तुम्हारा हिमगिरी वाला जो एरिया है, हिमगिरी वाला छूट गया, रुको लिख लेने दो, हिमगिरी वाला लिख लो, दो टेबल है ना, कौन कौन सा था, हिमगिरी, पूसा कोमल, फटाफट लिख लो उसको, ना रह जाएगा क्योंकि उससे तो आना ही आना है सवाल, गलती से वो टेबल रह गया। वीट हिमगिरी, बस इतना नाम जान लो, बाकी पूरा कुछ नहीं जानना तुमको, ठीक है। वीट हिमगिरी, ठीक है, ब्रासिका, पूसा स्वर्णिम, कॉलीफ्लावर, क्या पूसा शुभ्रा और स्नोबॉल, कॉपी कोमल, पूसा कोमल और चिली पूसा सदाबहार, ठीक है। ये सब तो याद रह जाएगा, तीन तो तुमको याद हो ही जाएगा, ठीक है।
ठीक है। और रेसिस्टेंट टू इंसेक्ट वाले में आ जाएंगे तुम्हारा ब्रासिका, पूसा, गुरुव, ठीक है, flat bean, same, Pusa same one two और थ्री, ठीक है, एंड ओखरा या भिंडी सवानी, ओखरा या भिंडी सवानी, ठीक है। चलो बढ़िया। Single cell protein, hidden hunger, spirulina, Methylophilus methylotrophus और मशरूम, ठीक है। ये क्या होता है, ये तुम्हारा आ, खूब सारा प्रोटीन प्रोड्यूस करता है एज कंपेयर टू कैटल वगैरह या as compare to meat. Micro propagation या टिश्यू कल्चर कहते हैं, मेरिस्टेम कल्चर से इसको क्या कहते हैं, प्रोटोप्लास्ट कल्चर भी कहते हैं, जिसमें सोमैटिक फ्यूजन होता है। तो सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन मतलब दो सेल का प्रोटोप्लास्ट फ्यूज करते हैं, पोटैटो और टोमेटो का करते हैं तो पोमैटो आ गया। मेरिस्टेम कल्चर में हम वायरस फ्री प्लांट डेवलप करते हैं, example banana, sugar cane, potato, ठीक है। और माइक्रो प्रोपोगेशन में सेल्स टोटीपोटेंसी शो करता है, जो माइक्रो प्रोपोगेटर होता है उसको हम एक्सप्लांट कहते हैं, और सिंगल सेल से हम पूरा प्लांट डेवलप कर लेते हैं, उस प्रोसेस को हम माइक्रो प्रोपोगेशन या टिश्यू कल्चर कहते हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, ये हो गया खत्म strategy of food production. Microbe सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है और सबसे ज्यादा सवाल इस पे आएंगे और सबसे छोटा चैप्टर भी है, ठीक है। आओ, lactic acid bacteria, curd, lab also improve nutritional quality and increases vitamin B twelve, ठीक है। Brewers yeast Saccharomyces, bakers yeast Saccharomyces, ठीक है। लार्ज होल होता है स्विस चीज में, it is due to bacterium Propionibacterium bacterium shermanii, ठीक है। Roquefort cheese is due to roqueforti, ठीक है, Roquefort cheese is due to roqueforti, ठीक है। फर्मेंटेड बेवरेजेस में ईस्ट वही ब्रूअर्स ईस्ट है, याद रखिएगा, बिना डिस्टिलेशन के फर्मेंटेड आएगा तो अल्कोहल कंटेंट कम होगा, अगर डिस्टिलेशन है तो तुम्हारा फर्मेंटेशन नहीं होगा, तो फिर क्या होगा, डिस्टिलेशन होगा, ठीक है। एंटीबायोटिक्स में पहला एंटीबायोटिक डेवलप किया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने और फुल पोटेंशियल निकाला था चेन एंड फ्लोरी ने, कौन सा, पेनिसिलियम नोटेटम, ठीक है। केमिकल्स में ईस्ट, इथेनॉल, लाइपेज और बॉटल जूस को प्रोटीएज और पेक्टिनेज चाहिए होता है। Citric acid, Aspergillus niger, acetic acid, aceti, butyric acid, butylicum, lactic acid, lactobacillus, ethanol, cerevisiae, streptokinase, clot buster होता है, साइक्लोस्पोरिन है, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, इम्यूनोसप्रेसेंट और statin, Monascus purpureus, blood cholesterol lowering agent, सब बहुत इंपॉर्टेंट है। This is the most important paragraph, ठीक है।
ये मत छोड़ना। सीवेज ट्रीटमेंट दो पार्ट में होगा, प्राइमरी ट्रीटमेंट फिल्ट्रेशन सेडिमेंटेशन, बाहर वाला पार्ट निकाल दो, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, इसमें इफ्लुएंट को लार्ज एरिएशन टैंक में डालो, बैक्टीरिया फंगस के साथ एसोसिएट करता है, मेश लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, इसको फ्लॉक्स कहते हैं। वो बायोलॉजिकल जो कंपोनेंट है ऑर्गेनिक मैटर को तुम्हारा डाइजेस्ट कर जाता है, ठीक है। उसके बाद ये सेटल डाउन कर जाता है, जिसको हम स्लज कहते हैं, एक्टिवेटेड स्लज। कुछ एक्टिवेटेड स्लज हम वापस साफ पानी में भी डाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद एनारोबिक डाइजेस्टर में उसको हम डालते हैं, एनारोबिक डाइजेस्टर में जाके तुम्हारा स्लज डाइजेस्ट हो जाता है। इससे मीथेन गैस प्रोड्यूस होता है, जिसको हम बायोगैस के लिए यूज करते हैं। बायोगैस सेम तुम्हारा ministry of environment and forest initiate किया था यमुना एक्शन प्लान और गंगा एक्शन प्लान, गंगा को साफ करने के लिए अच्छा सीवेज यूज करने में, ठीक है। Biogas again methanobacterium remnant of insect पे रहता है, तो मीथेन गैस प्रोड्यूस करता है from digestion of cellulose. Biogas contains 70% methane, 25% carbon dioxide, hydrogen and hydrogen sulphide gas. कहां से बनता है? IARI, Indian Agriculture Research Institute and KVI, Khadi and Village Industry Commission, ये दोनों प्रमोट करते हैं बायोगैस को। Microbes as control agent, lady bird, aphid, dragon fly, mosquito, BT cotton, तुम्हारा Bacillus thuringiensis, butterfly, caterpillar, Trichoderma, root borne pathogen and baculovirus, sub phylum nucleopolyhedrovirus, ये नैरो स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड होता है, नैरो स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड होता है, ठीक है। फर्टिलाइजर, बायो फर्टिलाइजर्स क्या? माइकोराइजल एसोसिएशन, ठीक है। तो देखो पैडी फील्ड में cyanobacteria, symbiotic association rhizobium, free living Azotobacter and Azospirillum, fungi mycorrhiza Glomus species के साथ साइनोबैक्टीरिया, नॉस्टॉक एनाबीना और ऑसिलोटोरिया। क्लियर है? खत्म हो गया ये चैप्टर, कुछ नहीं है इसमें। कुछ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं करना है बेटा क्या टी? हाँ, हजार क्वेश्चन जो है वो तो मैं ऐसे तुमको गिफ्ट दिए थे। हाँ चलो, कोई दिक्कत यहां तक? छह चैप्टर और बचा है। नहीं बेटा डिनर का टाइम हो गया तो डिनर आज मत कीजिए ना मालिक, आप ही आप ही डिनर करते हैं, हम तो मजदूर आदमी, हम तो डिनर करते नहीं है, है ना। डिनर का टाइम हो गया, मत कीजिए डिनर, रुकिए थोड़ी देर।
हाँ, नो डिनर ब्रेक। हाँ, बड़ा इनका भूख ही नहीं खत्म होता है, एग्जाम के एक दिन पहले पढ़ नहीं सकते हैं। कल ठूसते रहना जितना ठूसना है, और ज्यादा खाओ मत बेटा, मेरा नजर लग जाएगा। मेरे बिना अगर खाओगे ना तो लूज मोशन होगा, याद रखना। हम्म, वैसे भी तो कल एग्जाम देके आओगे तो घर पे खाना पीना बंद हो ही जाएगा तुम्हारा। हम्म, कोई ब्रेक नहीं मिला, कोई ब्रेक नहीं मिला यार, ग्यारह बारह बज जाएगा कराते कराते, ठीक है। छह चैप्टर बचा है, चुपचाप से कर लो, एक घंटे में हो जाएगा। हम्म। आओ, और जो अभी बिना हमसे पूछे खाने गया उसको पक्का कल लूज मोशन होगा, देख लेना। हम लोग काली जबान है, पीली हो गई अभी, हाँ, हाँ, ऐसे पीली हो गई है क्या। हम्म, चलो biotechnology प्रिंसिपल एंड प्रोसेस। अब यार देखो इसको समझाने वाला चैप्टर, बट इसका हम थ्योरेटिकल पार्ट अभी कर लेंगे, ठीक है। यूरोपियन फेडरेशन ऑफ biotechnology बोला भैया integration of natural sciences for organism cell part thereof molecular analogue and for services, ठीक है। टूल्स देखो, रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी हम यूज किए थे, discovered by Herbert Boyer and Stanley Cohen, ठीक है। Restriction enzyme, polymerase enzyme, ligase, vector, host, पांच चीज हमको चाहिए, ठीक है। सबसे पहले आइसोलेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल क्या किया, जेनेटिक मटेरियल को निकाले, कैसे निकालेंगे, लाइसोजाइम, सेल्यूलोज और काइटिनेज फॉर फंगल सेल, ठीक है। RNA can be removed by ribonuclease और प्रोटीन बाय प्रोटीएज। उसके बाद चिल्ड एथेनॉल में डीएनए को हम घुमा के स्पूलिंग के प्रोसेस से निकाल लेते हैं। फिर हम कट करते हैं उसको रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस से। पहला रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस हिंद टू था, ठीक है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा से डिस्कवर किया था। हिंद टू कट करता है मॉलिक्यूलर को एक स्पेसिफिक सीक्वेंस जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होता है। 900 रेस्ट्रिक्शन एंजाइम में 230 स्ट्रेन बैक्टीरिया के लिए। आपको इको आर वन का करना है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वाला कोडिंग सीक्वेंस है ना, या palindromic sequence G A T T C, G A T T C, Eco R one Escherichia coli R Y one three, ठीक है। फ्रैगमेंट कट कर दिया डीएनए को, ठीक है। उसके बाद दो तरह का न्यूक्लियस होता है, एक होता है एक्सोन्यूक्लियस जो बाहर से कट करता है, एक होता है एंडोन्यूक्लियस जो बीच से कट करता है। एंडोन्यूक्लियस का ही टाइप होता है रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस पे कट करता है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। Nomenclature of restriction enzyme, Eco R one, E तुम्हारा हो गया एस्चेरिया, सी हो गया तुम्हारा स्पीसीज, आर हो गया strain of bacteria and one हो गया तुम्हारा जो है, वन हो गया तुम्हारा क्या, ऑर्डर ऑफ एक्सट्रैक्शन, वन हो गया तुम्हारा ऑर्डर ऑफ एक्सट्रैक्शन, ठीक है।
चलिए ठीक है, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस से कट करता है, ये सब जानने का जरूरत नहीं है, काफी हो गया, ठीक है। दो स्ट्रैंड डीएनए को हम जोड़ते हैं by the help of DNA ligase, तो स्टिकी एंड को आपस में जोड़ देते हैं डीएनए लाइगेज। याद रखना, एक चीज और लिख लो, इको आरवी तुम्हारा ब्लंट एंड देता है, सवाल आया था, इको आरवी तुम्हारा ब्लंट एंड देता है, ठीक है, इको आरवी तुम्हारा ब्लंट एंड देता है। चलिए उसके बाद isolation of DNA fragment agarose gel electrophoresis. तो क्या करते हैं, डीएनए को कट किया मॉलिक्यूलर सीजर से, उसके बाद फ्रैगमेंट को हम सेपरेट करते हैं by process called gel electrophoresis. क्या होता है, डीएनए नेगेटिवली चार्ज होता है, हम उसको एनोड रे में मूव करते हैं वाया एग्रोस जेल, तो छोटा दूर जाएगा, बड़ा पीछे रह जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम इथीडियम ब्रोमाइड देते हैं, अल्ट्रावायलेट लाइट में देखते हैं तो ऑरेंज बैंड का डीएनए होता है, ठीक है। उसके बाद डीएनए पीस को हम कट करते हैं, इस स्टेप को हम इल्यूशन कहते हैं। जो डीएनए पीस को कट करके सेपरेट करते हैं उसको हम इल्यूशन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद amplification of the gene of interest by PCR, denaturation, annealing और एक्सटेंशन, तीन स्टेप से होता है, ठीक है। कोहेन और डीनेचुरेशन 94 डिग्री सेल्सियस, अब इसका वैल्यू सब जगह चेंज होता है, यहाँ पे 52 डिग्री सेल्सियस और इसका 72 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। एक्सटेंशन में हम यूज करते हैं टैक पॉलीमरेज, जो थर्मोस्टेबल पॉलीमरेज होता है, ठीक है। वेक्टर की बात करोगे, अब वेक्टर के साथ ट्रांसफर कर सकते हैं, बिना वेक्टर के भी कर सकते हैं। तो बोयर और कोहेन फर्स्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया था by using Salmonella typhimurium antibiotic resistant genes, ठीक है। The cut piece of DNA was then linked with the plasmid DNA. Linking the antibiotic resistant gene with plasmid vector became possible by the help of DNA ligase. DNA ligase join करता है और रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन जाता है, ठीक है। तो प्लाज्मिड सबसे छोटा होता है और वाईएससी सबसे बड़ा होता है, ठीक है। प्लाज्मिड में देखो क्या क्या होता है, ये डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है। ओरिसाइट ये बताता है कितना कॉपी नंबर है, ठीक है। ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन है, ये तुम्हारा क्लोनिंग साइट के बारे में बताता है, सेलेक्टेबल मार्कर की तरह काम करता है, ठीक है। तो P S T one P V one से अगर काटोगे तो एम्पीसिलिन जाएगा, बैम एच वन से काटोगे तो टेट्रासाइक्लिन जाएगा, सेल वन से काटोगे तो टेट्रासाइक्लिन जाएगा, ठीक है। और पीवीयू टू से काटोगे तो आरओपी जाएगा, मतलब रेप्लिकेशन ऑफ प्लाज्मिड नहीं हो पाएगा। It code for the protein for replication of plasmid, ठीक है। तो याद रखो, तो क्या क्या हो गया, origin of replication copy number बताएगा, सेलेक्टेबल मार्कर आइडेंटिफाई करेगा ट्रांसफॉर्मेंट और नॉन ट्रांसफॉर्मेंट को। तो जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस शो कर रहा है वो ट्रांसफॉर्मेंट है, जो नहीं शो कर रहा वो नॉन ट्रांसफॉर्मेंट है। क्लोनिंग साइट फिर बताएगा कि भैया कौन से वेक्टर से कटा है, कौन से रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से कटा है। अगर कटा है तो उस पर्टिकुलर का रेजिस्टेंस लूज कर देगा, अगर नहीं कटा है तो उसका रेजिस्टेंस लूज नहीं करेगा, ठीक है। इसका एक और तरीका हम यूज करते हैं जिसको हम कहते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। तो यहां हम क्या करते हैं, यहां हम क्या करते हैं, यहां हम क्या करते हैं कि हम देखते हैं ब्लू व्हाइट क्लोनल सिलेक्शन कहते हैं। तो क्या होता है कि अगर जीन ऑफ इंटरेस्ट है तो इंसर्शनल इनएक्टिवेशन हो जाएगा, बीटा गैलेक्टोसाइडेज नहीं बनेगा, व्हाइट कलर कॉलोनी बनेगा। अगर अगर जीन ऑफ इंटरेस्ट नहीं है तो इंसर्शनल इनएक्टिवेशन नहीं होगा, बीटा गैलेक्टोसाइडेज बनेगा और ब्लू कलर कॉलोनी बनेगा। क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट जो यूज करते हैं उसको हम एक्स गैल कहते हैं। क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट यूज करते हैं इसको हम एक्स गैल कहते हैं, ठीक है। प्लांट के लिए हम यूज करते हैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस और एनिमल के लिए यूज करते हैं हम रेट्रोवायरस। प्लांट के लिए यूज करते हैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस, एनिमल्स के लिए हम यूज करते हैं रेट्रोवायरस, ठीक है। कॉम्पिटेंट होस्ट में कैसे जाएगा? पहला वेक्टरलेस में हम क्या किए, उसको डाइवैलेंट कैटायन से ट्रीट किए तो छेद हो गया, छेद के थ्रू चला गया। फिर चला गया micro injection for animal cells and gene gun for plant cell. तो माइक्रो इंजेक्शन से क्या करते हैं, माइक्रो इंजेक्शन से हम उसके न्यूक्लियस में डायरेक्टली जेनेटिक मटेरियल डाल देते हैं। जीन गन से हम क्या करते हैं, कोट करते हैं जेनेटिक मटेरियल को टंगस्टन और गोल्ड से और उसके बाद बम्बार्ड कर देते हैं उसको सेल पे, ठीक है। डिसार्म पैथोजन तुमको बता ही दिए, ठीक। उसके बाद होस्ट सेल में लार्ज स्केल प्रोडक्शन करते हैं, यूज करते हैं हम बायोरिएक्टर। दो तरह का बायोरिएक्टर होता है, स्टीर टैंक और स्पार्ज टैंक। स्टीर टैंक में जो एरिएशन है वो कम होता है और स्पार्ज टैंक में एरिएशन ज्यादा हो जाता है। उसके बाद डिजायर्ड प्रोडक्ट हम एक्सट्रैक्ट करते हैं और उसका प्रोसेसिंग करते हैं बाय डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस। तो quality check down streaming process से हम करते हैं, ठीक है। चलिए चलें, चलिए अब biotechnology एंड इट्स एप्लीकेशन क्या है भैया? एग्रीकल्चर में एग्रोकेमिकल बेस होता था एग्रीकल्चर, ऑर्गेनिक होता था और जेनेटिकली मॉडिफाइड organism होता था। तो केमिकल पेस्टिसाइड्स आप यूज करते थे, उससे दिक्कत होता था। तो हमने क्या बनाया, less resistance on chemical pesticide, crop को एबायोटिक स्ट्रेस से बचाए, न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ाए, पोस्ट हार्वेस्ट लॉस बढ़ाए, घटाए और एफिशिएंसी ऑफ मिनरल यूजेस बढ़ा दिए, ठीक है। Production of pest resistant plant, क्या पहला बीटी टॉक्सिन प्रोड्यूस किया बैसिलस थुरिंजिएंसिस से। देखो ध्यान से किस पे एक्ट करता है, लेपिडोप्टेरन्स, कोलियोप्टेरन्स एंड डिप्टेरन्स, ठीक है। इंसेक्टाइडल टॉक्सिन प्रोड्यूस करता है जो इनएक्टिव टॉक्सिन होता है, जो एल्केलाइन गट ऑफ इंसेक्ट में जाके एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है, और इससे तुम्हारा गट को फाड़ देता है, ठीक है। तो बीसी टॉक्सिन आइसोलेट होता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस से, ठीक है। क्राई वन ए बी कंट्रोल करता है कॉटन बोरर को, कॉर्न बोरर को, क्राई टू ए बी और वन ए सी कंट्रोल करता है कॉटन बॉलवॉर्म, ठीक है। तो one A C, one, two A B और one A C cotton bollworm और one A B corn borer, इस पे सवाल आया हुआ है, इंपॉर्टेंट। पेस्ट रेसिस्टेंट प्लांट में नेमेटोड माइलोडिजीना इनकॉग्निशिया, ठीक है, इनकॉग्निटो मोड पे जा रहा है, ठीक है। तो ये क्या करता है, आरएनए इंटरफेरेंस करता है, आरएनए इंटरफेरेंस नहीं करता, मतलब ये अटैक करता है तुम्हारे रूट ऑफ टोबैको प्लांट को, जिसके कारण यील्ड और प्रोडक्टिविटी टोबैको प्लांट की कम हो जाती है। तो हम स्ट्रैटेजी यूज करते हैं, that is RNA interference. It is a strategy use by eukaryotes to protect against a pathogen, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम complementary double standard RNA molecule दे देते हैं, जिससे साइलेंसिंग ऑफ आरएनए हो जाता है। तो both sense and antisense RNA are produce in the host cells, ठीक है। इससे जैसे ही नेमाटोड अपना आरएनए प्रोड्यूस करेगा, मेरा आरएनए उसके साथ बाइंड कर जाएगा, डबल स्टैंडर्ड आरएनए बन जाएगा, जिससे प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा और साइलेंसिंग ऑफ एमआरएनए हो जाएगा। Biotechnology application in medicine, genetically engineered insulin. Genetically engineered insulin क्या होता है भैया? पहले एडवर्ड शार्पी थे, एडवर्ड शार्पी ने बोला क्या, एडवर्ड शार्पी ने बोला कि भैया इंसुलिन प्रोड्यूस होता है beta cells of islets of Langerhans से, ठीक है। उसके बाद बैंटिंग एंड बेस्ट ने इसको डॉग के पैनक्रियास से एक्सट्रैक्ट किया, बट इससे बहुत सारे एलर्जिक रिएक्शन हो जाते थे लोग को जो लेता था। उसके बाद 1983 में एक कंपनी थी जिसकी नाम थी एली लिली, इन्होंने देखा कि प्रो इंसुलिन में ए पेप्टाइड, बी पेप्टाइड और सी पेप्टाइड होता था, तो इन्होंने क्या किया, और मैच्योर इंसुलिन में सिर्फ ए और बी पेप्टाइड होता, तो इन्होंने क्या किया, एक से ए पेप्टाइड बनाया, एक से बी पेप्टाइड बनाया, दोनों को जोड़ दिया बाय यूजिंग डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो chain A and B were produce separately and they were combined by using disulphide bond, जिससे इंसुलिन बन गया, जिसको ह्यूमुलिन कहते हैं, ठीक है। दूसरा है जीन थेरेपी। जीन थेरेपी क्या है? Genes are inserted into person cells and are treated for disease. पहला जीन थेरेपी जो है एडीए डिफिशियंसी के लिए किया था, जिसको एडिनोसिन डीएमाइनेज कहते हैं, which treated for severe combined immunodeficiency, that is SCID, ठीक है। आ, याद रखिएगा, आ, क्या करते थे हम, रेट्रोवायरस वेक्टर के थ्रू लिम्फोसाइट में एडीए जीन फंक्शनल डाल देते थे, ठीक है, और या तो फंक्शनल एडीए एंजाइम डाल देते थे। एंजाइम डाल रहे हैं तो एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, अगर लिम्फोसाइट्स कर रहे हैं तो जीन थेरेपी, ठीक है। बट ये दोनों परमानेंट क्योर नहीं है। Even bone marrow transplant is not permanent cure. Embryonic cell में अगर बोन मैरो में हम एडीए जीन डाल देंगे तो वो परमानेंट क्योर होगा, ठीक है, वो परमानेंट क्योर होगा। मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस में PCR, polymerase chain reaction, ELISA, immunosorbent, enzyme linked immunosorbent assay, ठीक है। पीसीआर सदर्न ब्लॉटिंग के थ्रू, एलाइजा वेस्टर्न ब्लॉटिंग के थ्रू करेंगे, ठीक है।
अगला आ गया transgenic animals, normal physiology development के लिए, बायोलॉजिकल प्रोडक्ट के लिए human protein alpha one antitrypsin, Rosie 2.4 ग्राम पर लीटर ज्यादा प्रोटीन देती है अल्फा लैक्टैल्ब्यूमिन के लिए, ठीक है, तो वो काउ है, ठीक है। वैक्सीन सेफ्टी के लिए भी हम यूज करते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल, केमिकल सेफ्टी के लिए भी हम ट्रांसजेनिक एनिमल यूज करते हैं। एथिकल में जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रूवल कमेटी तुम्हारा वैलिडेट करती है सेफ्टी ऑफ जीएम क्रॉप्स, ठीक है। बायोपायरेसी डील करता है क्या कि बायो रिसोर्सेज जो मल्टीनेशनल कंपनी बना रही है विदाउट प्रॉपर कंपनसेशन कर रहे हैं। तो अगर तुम मान लो कि मेरे पास बायो पेटेंट है, ठीक है, और तुम बिना पेटेंट या बिना ऑथराइजेशन के तुम उसको यूज कर रहे हो तो वो बायोपायरेसी हो गया, ठीक है। देखो 1997 में एक अमेरिकन कंपनी थी, वो पेटेंट राइट ले ली थी basmati rice to UN patient. क्या किया, इंडियन वैरायटी को सेमी ड्वार्फ वैरायटी के साथ क्रॉस करके उसको नोवेल्टी बना दिया था, दैट इज बायोपायरेसी, ठीक है। अच्छा, दो पॉइंट इसमें लिख लो। बायोपायरेसी को डील करने के लिए सेकेंड अमेंडमेंट आया था जो इसको डील करता है बायोपायरेसी से। पेटेंट, अगर तुमने कुछ रिसर्च किया है तो तुमको उसका राइट मिल जाता है, इसको बायो पेटेंट कहते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? चलो अब इकोलॉजी बस बचा हुआ है, हमको लगता है आधा घंटा और बस। चलिए, जीन थेरेपी का परमानेंट क्योर बेटा एम्ब्रियोनिक स्टेज में अगर बोन मैरो सेल्स में तुम ट्रांसफर कर देते हो एडीए जीन। चलिए चलो चार चैप्टर, आधा घंटा बस, और आधा घंटा का दुख है, फिर जीवन में आपके सुख ही सुख और समृद्धि रहेंगे, ठीक है। Ecology, relationship between living organism and their abiotic और बायोटिक कंपोनेंट, ठीक है। पूरा एरिया जो है उसको नीश कहते हैं, ठीक है। एबायोटिक फैक्टर सबसे ज्यादा इकोलॉजिकली रिलेवेंट एबायोटिक फैक्टर तुम्हारा जो है टेम्परेचर है, ठीक है। तो अगर नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर कर पाते हैं तो तुम्हारा देखो कोल्ड ब्लडेड तुम्हारा आ गया, सॉरी क्या कह रहे हैं, सॉरी, ठीक है, sub zero temperature polar region, ठीक है, थर्मल हॉट स्प्रिंग जहां पे थर्मो एसिडोफिल्स रहते हैं, ठीक है। अगर वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर कर पा रहे हैं तो यूरी थर्मल, अगर नैरो रेंज ऑफ टेम्परेचर बर्दाश्त कर पा रहे हैं तो सीनोथर्मल, ठीक है। वार्म ब्लडेड तुम्हारा हो गया और कोल्ड ब्लडेड हो गया तुम्हारा पॉलीकोथर्मल, ठीक है। Water second most ecologically relevant factor, ठीक है। अगर वाइड रेंज ऑफ सैलिनिटी है तो euryhaline, narrow range of salinity है तो स्टीनोहेलाइन। स्टीनोहेलाइन का एग्जांपल लिख लो वेल शार्क, और यूरीहेलाइन का एग्जांपल लिख लो सैमन मछली, ठीक है, ठीक है। इनलैंड वाटर का सैलिनिटी तुम्हारा सबसे कम होता है और हाइपर सैलाइन लगून का सैलिनिटी सबसे ज्यादा होता है।
ठीक है, चलिए चलिए ठीक है। Light again photo periodic requirement for flowering के लिए भी लाइट है, ऑटोट्रॉप्स फोटोसिंथेसिस के लिए यूज करता है, और timing their foraging reproduction migrating activity के लिए भी लाइट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। नीचे जैसे 500 मीटर नीचे चले जाओ समुद्र में, वहां लाइट नहीं है तो वहां पे hydrothermal world source of energy होता है। Soil pH, mineral composition and topography determine करता है वेजिटेशन ऑफ दैट एरिया, ठीक है। रिस्पॉन्स टू एबायोटिक फैक्टर चार, रेगुलेट मतलब कांस्टेंट इंटरनल टेम्परेचर बनाता है, रेगुलेट। 99% एनिमल्स और और प्लांट्स कंफर्म करता है, मतलब जैसा एनवायरनमेंट है उसके हिसाब से कंफर्म कर लेता है। माइग्रेट कहीं और चला गया, और सस्पेंड तीन तरह का होता है तुम्हारा, स्पोर्स बना लेगा, ठीक है, हाइबरनेट करेगा विंटर स्लीप, एस्टिवेट करेगा समर स्लीप, और diapause that can be seen in case of zooplankton. तो एस्टिवेशन करता है लैंड स्नेल्स और फिश, और हाइबरनेशन करते हैं बियर एंड फ्रॉग, ठीक है। फिर आते हैं अडेप्टेशन, तीन तरह का अडेप्टेशन होता है, मॉर्फोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल और बिहेवियरल। तो डेजर्ट प्लांट में thick cuticle, shrunken stomata, CAM pathway होता है, ये फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन हो गया, ठीक है। Aquatic animal like seals have fat blubber, morphological adaptation. Desert lizard manage the body temperature by behavioural means, मतलब गर्मी हो रहा है तो छांव में चला जाएगा और ठंडी हो रहा है तो बास करेगा धूप में, ठीक है, ठीक है, चलो बढ़िया। चलो adaptation in kangaroo rat, meeting water requirement to internal fat oxidation से करता है ये तुम्हारा कंगारू रैट, तो इसको पानी का जरूरत नहीं पड़ता है, ठीक है। ऑल्टीट्यूड सिकनेस यही दिखाता है, एडेप्टेशन ही दिखाता है। क्या होता है इसमें, नोजिया, फटीग, हार्ट पैल्पिटेशन होते हैं। पर्सन एक्लिमेटाइज करता है तो आरबीसी काउंट बढ़ जाता है, ब्रीदिंग रेट बढ़ जाता है, क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन वहां पे डिफिशिएंट है। population की बात करोगे, population के चार एट्रीब्यूट्स हैं, birth rate, death rate, sex ratio, age distribution, ठीक है। एज पिरामिड देखोगे, एक्सपेंडिंग population अगर प्री रिप्रोडक्टिव ज्यादा है रिप्रोडक्टिव और पोस्ट रिप्रोडक्टिव से, तो ये तुम्हारा पिरामिड शेप्ड होता है, ठीक है। अगर स्टेबल है तो ये बेल शेप्ड हो गया, प्री रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव एक जैसा है, और अगर अर्न शेप्ड है तो डिक्लाइनिंग है, ठीक है। पिरामिड का एग्जाम्पल हो गया इंडिया, बेल शेप्ड का एग्जाम्पल हो गया तुम्हारा चाइना पकड़ लो, ठीक है, और डिक्लाइनिंग का एग्जाम्पल जापान पकड़ लो, ठीक है।
दो तरह का ग्रोथ मॉडल दिखता है आपको, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ और लॉजिस्टिक ग्रोथ। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जब फूड रिसोर्सेज अनलिमिटेड है, D N by D T is equal to R N, where R is the rate of intrinsic increase. अगर इंटीग्रल लोगे तो N T is equal to N naught E upon R T, ठीक है। यहाँ कोई कैरिंग कैपेसिटी नहीं होता। लॉजिस्टिक ग्रोथ रियलिस्टिक ग्राफ है, D N by D T is equal to R N into K minus N by K, K is the carrying capacity, ठीक है। याद रखिएगा जब K is equal to N हो गया तो इसको एसिम्प्टोट कहते हैं, मतलब ये स्ट्रेट लाइन होगा। इस पे सवाल आया था, ये स्ट्रेट लाइन होगा, ये स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है। population डेंसिटी देख लो, population per unit area population density होता है। कभी हम एब्सोल्यूट डेंसिटी नहीं देखते, कभी कभी हम रिलेटिव डेंसिटी भी देखते हैं, जैसे पगमार्क और फीकल पैलेट, ये तुम्हारा रिलेटिव डेंसिटी दिखाता है, ठीक है। N T plus one is equal to N T plus B minus B plus I by D minus D plus E, मतलब birth rate plus immigration minus death rate plus emigration, ठीक है। तो अगर B plus I is greater than D plus E तो क्या होगा, population इंक्रीज करेगा, कम है तो population डिक्रीज करेगा। न्यूली पॉपुलेटेड एरिया में, अरे कहां से पागल लोग होते हैं भाई, रात के साढ़े दस बजे भी चैन नहीं है, क्या करना है, न्यूली पॉपुलेटेड एरिया में, न्यूली इसको ब्लॉक करने को, न्यूली पॉपुलेटेड एरिया में, न्यूली पॉपुलेटेड एरिया में immigration is the major source, ठीक है। चलो हो गया, हो गया। population इंटरेक्शन, दोनों का फायदा म्यूचुअलिज्म, दोनों का नुकसान कंपटीशन, एक का फायदा एक का नुकसान प्रेडेशन, एक का फायदा एक का नुकसान पैरासिटिज्म, एक का फायदा कुछ नहीं फर्क पड़ा कमेंसलिज्म, और एक का नुकसान और कोई फायदा नहीं है amensalism. Predation, transfer of energy to high trophic level, ठीक है। Predator keeps prey population under control. तो प्रिकली पियर कैक्टस इंट्रोड्यूस हुआ था ऑस्ट्रेलिया में, बहुत ज्यादा ग्रो कर गया नाइनटीन ट्वेंटीज में, क्यों? क्योंकि उसका कोई प्रीडेटर नहीं था, तो कैक्टस फीडिंग मॉथ को हम लाए, ठीक है। सेम किया था हमने कि अगर हमने एक जगह से इंटरटाइडल एरिया से स्टारफिश पिसास्टर हटा दिया था तो दस स्पीसीज ऑफ इन्वर्टिब्रेट एक्सटिंक्ट हो गए थे। Predators are prudent in nature, they prevent prey exploitation. Defence mechanism, camouflage, monarch butterfly का टेस्ट खराब होता है, एकेशिया में थॉर्न्स होते हैं, कैलोट्रोपिस पॉइजनस कार्डियो ग्लाइकोसाइड्स प्रोड्यूस करते हैं जिससे उसको खराब फील होता है, तो इसलिए खाता नहीं उसको। Competition, fitness of one species is lower in presence of other species is called competition, ठीक है। गॉज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल क्या बोलता है कि अगर दो स्पीसीज कंपीट कर रहा है तो एक स्पीसीज खत्म हो जाएगा, जैसे आर्बिंगटन टॉर्टोइज और गोट आइलैंड ऑफ गैलापागोस में, ठीक है। कोनस एलिगेंट फील्ड एक्सपेरिमेंट बोलता है कि भैया बेलानस डोमिनेटिंग है, कैथालमस तुम्हारा आ, कम डोमिनेटिंग होता है। तो क्या होता है कि अगर बेलानस को हटा दोगे तो कैथालमस का आबादी बढ़ जाता है, इसको हम कहते हैं कॉम्पिटिटिव रिलीज।
ठीक है। बट नेचर, अ, एक्सक्लूजन के बदले रिसोर्स पार्टीशनिंग प्रीफर करता है, जो मैक वॉबलर के बारे में कहा था, किसने कहा था? मैकआर्थर ने कहा था। तो 5 स्पीसीज जो है वो एक साथ रहती है, वाबलर स्पीसीज सेम पेड़ पे रहती है, मैकआर्थर, ठीक है। चलो, पैरासिटिज्म बॉडी पे, होस्ट पे भी रह रहा है, फॉर, अ, खाने के लिए भी और रहने के लिए भी। एक्टोपैरासाइट कसकटा हो गया तुम्हारा, अ, लाइस, कोपेपॉड, फिश पे। एंडोपैरासाइट में तुम्हारा liver fluke, plasmodium. Life cycle of endoparasite ज्यादा कॉम्प्लेक्स होता है और उसमें क्या होता है कि उसका बॉडी सिंपल, बॉडी सिंपल होता है, रिप्रोडक्टिव साइकिल कॉम्प्लिकेटेड होता है। कमेंसलिज्म, एक का फायदा दूसरे को फर्क नहीं पड़ता। Orchid, mango, barnacle, whale, cattle egret, grazing cattle और क्लाउन फिश, सी एनिमोन। म्यूचुअलिज्म, दोनों का फायदा हो रहा है। लाइकेंस किसके किसके बीच में? Algae plus fungi. Mycorrhiza, fungi and root of higher plant. Plant pollinator infector में आ गया तुम्हारा वास्प, फीमेल वास्प यूज करता है एग लेइंग साइट के लिए। ओफायरस सेक्सुअल डिसीज किससे? मेडिटेरियन सी ऑर्किड, ठीक है। ये तुम्हारा गया म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल, ये तुम्हारा आ गया म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल। चलिए, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत? चलिए ecosystem की बात करते हैं। Comprises of biotic and abiotic component दोनों होता है, ठीक है। ecosystem की बात करोगे, natural ecosystem, terrestrial, aquatic, forest, grassland, desert, pond, lake, wetland, river, estuary. Manmade में क्रॉप फील्ड और एक्वेरियम, ठीक है। Structure and function, function of ecosystem, ecosystem specific composition, stratification. Stratification is vertical distribution को स्ट्रेटिफिकेशन कहते हैं। क्लियर कट स्ट्रेटिफिकेशन आपको फॉरेस्ट ecosystem में दिखेगा। Functional component of ecosystem, productivity, decomposition, energy flow and nutrient cycling, energy flow and nutrient cycling, ठीक है। चलो प्रोडक्टिविटी की बात करेंगे, दो तरह का होगा, एक होगा ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी और एक होता है नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। तो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जो बायोमास प्रोड्यूस किया उसको ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। रेस्पिरेटरी लॉस माइनस कर दोगे तो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी है। Net primary productivity is the available biomass for consumers, available biomass for consumers, ठीक है, ठीक है। प्रोडक्टिविटी मेजर होता है ग्राम पर मीटर स्क्वायर, और अगर साल भर का मेजर करना है तो gram per metre square per year, gram per metre square per year. Proto cooperation बेटा नॉन ऑब्लिगेट रिलेशनशिप होता है, कॉपरेशन तुम्हारा ऑब्लिगेट रिलेशनशिप होता है, ठीक है। चलिए अगला डिकम्पोजिशन, कैसा? कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर कंपाउंड हो जाता है सिंपल फॉर्म में, इसको हम डिकम्पोजिशन कहते हैं। कैसे स्टेप में हो रहा है? Fragmentation, leaching, catabolism, ह्यूमिफिकेशन एंड मिनरलाइजेशन। तो क्या होता है, डेट्रिटिवोर्स क्या करते हैं, ड्राई लिटर को ब्रेक डाउन करते हैं, उसके बाद इस प्रोसेस को हम फ्रेगमेंटेशन कहते हैं। वाटर सॉल्युबल न्यूट्रिएंट नीचे चला जाता है, इसको हम लीचिंग कहते हैं। फिर बैक्टीरिया और फंगस ब्रेक डाउन करते हैं फूड को सिंपल फॉर्म में, इसको हम कैटाबॉलिज्म कहते हैं। फ्रेगमेंटेशन, लीचिंग और कैटाबॉलिज्म साथ होता है, ठीक है। उसके बाद ऑर्गेनिक मैटर, अ, सॉइल के साथ मिल जाता है तो डार्क एमॉर्फस सब्सटेंस बनाता है जो रेट ऑफ डिकम्पोजिशन को कम करता है, उसको ह्यूमिफिकेशन, ह्यूमिफिकेशन कहते हैं। Humus is further degraded by some microbes and release inorganic nutrient, और ये न्यूट्रिएंट को हम मिनरलाइजेशन कहते हैं। तो याद रखिएगा, अगर, अगर humus is rich in nitrogen वाला कंपाउंड, ठीक है, तो क्या होगा, रेट ऑफ डिकम्पोजिशन ज्यादा होगा, और, अ, रिच इन लिग्निन वाला कंपाउंड तो रेट ऑफ डिकम्पोजिशन कम होगा, ठीक है। Factor affecting rate of decomposition control by chemical constituent of detritus and climatic factor. तो देखो, if detritus is rich in lignin and chitin तो स्लो होगा, और नाइट्रोजन और वाटर सॉल्युबल है तो फास्ट होगा। वार्म एनवायरनमेंट में डिकम्पोजिशन ज्यादा होगा, लो टेम्परेचर पे डिकम्पोजिशन कम होगा, ठीक है। एनर्जी फ्लो याद रखिएगा, टोटल जो एनर्जी होता है उसका 50% तुम्हारा जो है पार होता है, पार का 2 से 10% ही प्लांट यूज कर पाता है, और एक ट्रॉपिक लेवल में से दूसरे ट्रॉपिक लेवल पे सिर्फ 10% ही एनर्जी जाता है, ठीक है। ये लॉ जो है लिंडरमैन ने दिया था। तो एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल में सिर्फ 10% ही जाता है, इसीलिए जो रिस्ट्रिक्शन होता है वो 3 से 4 ट्रॉपिक लेवल तक का ही होता है, ठीक है। फूड चेन 3 तरह का होता है, grazing food chain, detritus food chain और पैरासिटिक फूड चेन, ठीक है। फूड चेन अगर सिंपल फूड चेन है तो ये तुम्हारा ग्रेजिंग फूड चेन आ सकता है। Death of an organism begins the detritus food chain, और पैरासिटिक फूड चेन में पैरासाइट्स आ जाता है, ठीक है। In an aquatic ecosystem GFC is the major conduct for energy flow, and क्यों? क्योंकि डेट्रिटियस वहां पे क्या है, डिकम्पोज होगा, ठीक है। और टेरेस्ट्रियल में DFC is the major conduct for energy flow, याद रखिएगा, ठीक है। तीन चीज पे बात करेंगे हम, biomass, amount of biomass, pyramid of number, pyramid of biomass और पिरामिड ऑफ एनर्जी, याद रखो, ठीक है। इकोलॉजिकल पिरामिड तीन तरह का बात करेंगे, नंबर, इन्वर्टेड, इन्वर्टेड, ठीक है, इन्वर्टेड, ठीक है, और पिरामिड ऑफ एनर्जी, ठीक है। याद रखना पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा अपराइट रहेगा। बायोमास एक्वाटिक ecosystem में तुम्हारा, अ, इन्वर्टेड रहता है, ठीक है, एक्वाटिक में इन्वर्टेड, और नंबर तुम्हारा ट्री ecosystem में इन्वर्टेड होता है, ठीक है। तो pyramid of biomass in sea और lake is generally inverted, in parasitic food chain pyramid of number is inverted, ठीक है। In ecosystem dominated by tree pyramid of number is spindle shaped, याद रखिएगा स्पिंडल शेप कहां पे, फॉरेस्ट ecosystem में स्पिंडल शेप होगा, ठीक है। Pyramid of energy is always upright, pyramid of energy is always upright, ठीक है। लिमिटेशन ऑफ ecosystem, दो स्पीसीज एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल में नहीं रह सकता, सिंपल फूड चेन को एज्यूम करते हैं, फूड वेब को नहीं लेते, और सैप्रोफाइट्स को कोई जगह नहीं दिया, इस पर सवाल आ जाता है, ठीक है। डीएफसी यूज नहीं करोगे, सैप्रोफाइट्स को कोई जगह नहीं दिया गया है इसमें। इकोलॉजिकल सक्सेशन, तो क्या हुआ, प्राइमरी सक्सेशन, सेकेंडरी सक्सेशन, उसके बाद ऐसे ऐसे सक्सेशन होता है। तो पहला जो होता है इसको पाइनियर सक्सेशन कहते हैं, और लास्ट टेबल होता है उसको हम कॉम्प्लेक्स वो क्या कहते हैं, क्लाइमैक्स कम्युनिटी कहते हैं, जो फाइनल सक्सेशन हो गया, ठीक है। तो प्राइमरी सक्सेशन जहां पे कोई लिविंग organism नहीं था उसके बाद आया तो प्राइमरी सक्सेशन है। अगर कोई डिफॉरेस्टेड लैंड था उसके बाद फिर वहां पे फिर से लाइफ आया तो उसको सेकेंडरी सक्सेशन कहते हैं। तो सक्सेशन इन प्लांट हाइड्राक और ड्राई एरिया पे जेराक दोनों मीजी कंडीशन पे आने की कोशिश करेगा। तो हाइड्राक सक्सेशन में देख लो तुम्हारा क्या गया, phytoplankton, submerge plant, submerge free floating, reed swamp, marsh meadow और श्रब और फिर फॉरेस्ट, ठीक है। जेराक सक्सेशन में लाइकेंस, ब्रायोफाइट्स, ट्रीज, फॉरेस्ट, ठीक है। फिर आते हैं न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, दो तरह का न्यूट्रिएंट साइक्लिंग होता है, गैसियस और सेडिमेंट्री। गैसियस में कार्बन और नाइट्रोजन आ गया और सेडिमेंट्री में फास्फोरस और सल्फर आ गया, ठीक है। कार्बन साइकिल 49%, कितना कार्बन फिक्स होता है, 4 into ten to power thirteen K G of carbon dioxide is fixed annually, ठीक है। फास्फोरस साइकिल में देखो producer, consumer, detritus, decomposer, soil solution में गया और मिनरल्स। सोर्स कहां से है, रॉक मिनरल से आ रहा है और प्लांट से आ रहा है। चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं यहां तक। तो ये आ गया तुम्हारा खत्म। ecosystem सर्विसेज देख लो, रॉबर्ट कॉन्स्टांजा प्राइस टैग दिया था 33 ट्रिलियन डॉलर, ठीक है। 50% soil formation, 10% recreation, nutrient cycling less than 10%, climate 6, habitat for wild life 6। चलिए biodiversity छोटा चैप्टर तो तुरंत हो जाएगा, और उसके बाद फिर इको environmental issues है, मुझे लगता है हम लोग 20 मिनट में या 15 मिनट में और कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। Term biodiversity Edward Wilson, components genetic diversity, species diversity, ecological diversity. Genetic diversity तुमको दिख जाएगा रॉवुल्फिया वॉमिटोरिया अलग अलग होता है, क्या रिलीज करता है, रेजरपाइन।
स्पीसी डाइवर्सिटी में दिखेगा वेस्टर्न घाट में ज्यादा स्पीसी डाइवर्सिटी हो as compare to eastern Ghat. Ecological diversity आप देखोगे इंडिया में ज्यादा species diversity as compare to Norway. Magnitude IUCN, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources, इसका फुल फॉर्म आता है, ठीक है। इसने बोला 1.5 मिलियन स्पीसीज है। ग्लोबल स्पीसी डाइवर्सिटी जो रॉबर्ट मे का एस्टिमेट है वो कंजर्वेटिव अप्रोच है, दैट इज 7 मिलियन, ठीक है। इसमें मोर देन 70% जो है एनिमल्स है, प्लांट 22% होता है। एनिमल्स में 70% इंसेक्ट होता है, उसके बाद अदर एनिमल्स ग्रुप होता है। फिश, वर्टिब्रेट्स में फिश सबसे ज्यादा होता है, तुमको दिख रहा होगा, ठीक है। उसके बाद बर्ड्स और रेप्टाइल्स और मैमल्स आता है। फंगाई और एल्गे लगभग 22% होते हैं प्लांट्स में, ठीक है। ये तीनों टेबल देख लेना सबसे ज्यादा कौन कौन सा है, इंसेक्ट, फिश, यहाँ पे फंगाई और एंजियोस्पर्म, नॉट एल्गे। चलिए, India has only 2.4% of world area और जो स्पीसी डाइवर्सिटी है 8.1% है, ठीक है। One of the 12 mega diversity country in the world, ठीक है, ठीक है। स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप देख लो। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट बोला कि भैया जैसे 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 एरिया बढ़ाओगे स्पीसीज रिचनेस बढ़ेगा और ये रेक्टेंगल हाइपरबोला होगा। Equation S is equal to S C A Z, ठीक है। अगर लॉग स्केल पे दोगे तो ये स्ट्रेट लाइन होता है, याद रखिएगा। लॉग स्केल पे स्ट्रेट लाइन होता है, याद रखिएगा। ऐसे रेक्टेंगुलर हाइपरबोला है, ठीक है। रिग्रेशन कोएफिशिएंट Z वैल्यू 0.1 से 0.2 होता है। अगर बड़ा जगह का लेगो तो 0.6 टू 1.2 होगा। अगर कॉन्टिनेंट्स को लेते हैं तो 0.6 टू 1.2 होता है। फ्रूगीवोर्स के लिए 1.15 होता है, ठीक है। चलिए, importance of species diversity in ecosystem, stability, productivity, ecosystem health. Tillu चाचा ने बोला था कि ग्रेटर biodiversity अगर है तो तुम्हारा ecosystem ज्यादा स्टेबल होगा। रिबेट पॉपर हाइपोथेसिस बोलता है पॉल एलरिक में, इन्होंने कहा कि लॉस ऑफ biodiversity शुरू में कोई इफेक्ट नहीं करता, बट अगर हम की स्पीसीज को निकालने लगेंगे तो ecosystem आपका अनस्टेबल हो जाता है, ठीक है। चलो अब आते हैं लॉस ऑफ biodiversity कैसे कैसे होता है। Loss of biodiversity due to चार फैक्टर, कौन कौन सा चार फैक्टर है? हैबिटेट लॉस एंड फ्रैगमेंटेशन, ठीक है। फिर उसके बाद आ गया तुम्हारा कोएग्जिस्टेंस, एक्सटिंक्शन, ठीक है। फिर उसका एलियन स्पीसीज इन्वेजन और एक्सप्लॉयटेशन, ठीक है। तो देखो dodo, Mauritius, quagga, Africa, thylacine, Australia, Steller sea cow, Russia, तीन सब species of Bali, Javan and Caspian, ठीक है।
ये तो छोड़ दो, थ्रेट कितना परसेंट है इसको काट दो, किसी काम का नहीं है, ठीक है। Effect of biodiversity, decline in plant production, lowered resistance और variability in certain ecosystem process, ठीक है। क्यों लॉस होता है? हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन, जगह कम करोगे तो दिक्कत होगा। अमेज़न को लंग्स ऑफ द फॉरेस्ट कहते थे, इससे भी दिक्कत होता था क्योंकि वो श्रिंक कर गया। को एक्सटिंक्शन, एक गया तो उसके साथ दूसरा भी चला गया, ठीक है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज में तुम्हारा आ गया जो स्पीसीज बहुत ज्यादा थ्रेटेंड है और इंडेंजर्ड है, ठीक है। ओवर एक्सप्लॉयटेशन, अगर किसी स्पीसीज को आप बहुत ज्यादा यूज करोगे, जैसे स्टेलर सीकॉक, पैसेंजर पिजन, ठीक है, it was due to over exploitation. Alien species invasion, Nile perch, Lake Victoria, Parthenium, carrot grass, lantana, Eichhornia और क्लैरियस गैरेपिनस, तो ये चार तुम्हारा हुआ। ये किकलिड फिश गायब कर दिया। पार्थेनियम तुम्हारे वीट को तंग करता है, लैंटेना, इकॉर्निया और क्लैरियस गैरापिनस भी तुम्हारा दिक्कत करता है, ठीक है। तो क्या क्या आपने देखा? Habitat loss and fragmentation, over exploitation, alien species invasion and co extinction, ठीक है। अब आते हैं कंजर्वेशन ऑफ biodiversity. कैसे? नैरो यूटिलिटेरियन, नैरो यूटिलिटेरियन मतलब तुम्हारे फायदे का चीज, ब्रॉड यूटिलिटेरियन मतलब कि चलो लॉन्ग टर्म सोचो तो सब कुछ फायदा हो रहा है, production of oxygen, pollination, aesthetic value, ethical argument, ठीक है। अच्छा, इन सिटू कंजर्वेशन हो गया, तुम्हारे नेचुरल हैबिटेट में तुमको रख रहे हैं, जैसे national park, India has 14 biosphere reserve, 90 national park and 448 wild life sanctuary. Data पे सवाल आया हुआ है, ठीक है। हॉटस्पॉट जहां पे हाई स्पीसीज रिचनेस है, एंडेमिज्म और एक्सेलरेटेड हैबिटेट लॉस है, उसको हम बचा के रखते हैं। टोटल 34 हॉटस्पॉट है, इंडिया में 3 है, ठीक है। तीन तरह का जोन होता है, जोन पे भी सवाल आता है, क्या? ट्रांजिशन, बफर और कोर। तो ये कोर हो गया, ये बफर हो गया और ये ट्रांजिशन हो गया। ट्रांजिशन में क्या होता है? ह्यूमन सेटलमेंट अलाउड है, बफर में लिमिटेड ह्यूमन एक्टिविटी और कोर में there is no human activity allowed, ठीक है, ठीक है। तीन हॉटस्पॉट्स है, western Ghat and Sri Lanka, Indo Burma और हिमालय। बायोस्फीयर रिजर्व में बता दिया ट्रांजिशन जोन, बफर जोन और कोर जोन। कोर जोन में कोई ह्यूमन एक्टिविटी अलाउड नहीं है, ठीक है। देख लो, national park, wild life sanctuary, biosphere reserve और सेक्रेड ग्रुप्स करा दिया ये मैं। सेक्रेड ग्रुप्स आपका कौन कौन सा है? Khasi Jaintia hills, Aravalli hills of Rajasthan, Western Ghat and Surguja, Chanda and Bastar district of MP. In situ conservation उसके नेचुरल हैबिटेट में, एक्स सिटू कंजर्वेशन बाहर ले जाके, तो hotspot, biosphere reserve, wild life sanctuary, national park और सेक्रेड ग्रुप्स यहाँ पे है। Botanical garden, zoological park, wild life safari park, cryo preservation, tissue culture, in vitro fertilization, ये सब एक्स सिटू कंजर्वेशन का एग्जाम्पल है, ठीक है।
चलो क्या क्या कंजर्वेशन के लिए किए थे? Earth summit Rio 1992, world summit Johannesburg 2002, sustainable for conservation of biodiversity, सब पे सवाल आया हुआ है। खत्म हो गया biodiversity. अब लास्ट चैप्टर है, 10 मिनट और फिर तुम्हारी छुट्टी। Environmental issues देखो फटाफट फटाफट फटाफट। एयर पॉल्यूशन, एयर पॉल्यूटेंट क्या होता है भैया? बहुत नुकसान करता है। कैसे ठीक करते हैं? इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर पहला, ठीक है, और दूसरा स्क्रबर। स्क्रबर रिलीज करता है, रिमूव करता है गैसेस लाइक सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है। CPCB central pollution control board कहता है 2.5 ppm वाला सबसे ज्यादा डेंजरस होता है। ऑटोमोबाइल में तुम्हारा कैटेलाइटिक कन्वर्टर होता है जो पॉल्यूशन को कंट्रोल करता है। अब देख लो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर कैसे काम करता है। तो क्या होता है, नेगेटिवली चार्ज वायर है, ठीक है, यहाँ पे एनोड में पॉजिटिवली चार्ज वायर है, धीरे धीरे पास कराते हैं तो क्या होता है, चार्ज पार्टिकल तुम्हारा यहाँ पे आ जाता है और हम पार्टिकुलेट मैटर को ठीक कर लेते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर से। स्क्रबर से हम सल्फर डाइऑक्साइड, वाटर और लाइम डालते हैं यहाँ से, जिससे सल्फर डाइऑक्साइड वाले गैस जो है वो निकल जाते हैं, ठीक है। अभी हम लोग का चल रहा है बी एस सिक्स, याद रखिएगा जो नॉर्म्स अभी चल रहा है बी एस सिक्स चल रहा है, ठीक है, 2017 के बाद से बी एस सिक्स चल रहा है, ठीक है, ठीक। कैटेलाइटिक कन्वर्टर तुम्हारा होता है, इसमें गैसेस होते हैं प्लैटिनम, पैलेडियम, ठीक है, जो कन्वर्ट कर देता है अनबर्न्ड हाइड्रोकार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड में, नाइट्रिक ऑक्साइड को नाइट्रोजन गैस में, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि पॉल्यूशन कम हो जाता है, ठीक है। दिल्ली में सीएनजी यूज किए थे, सीएनजी क्यों बेटर है? क्योंकि क्या होता है कि वो चीपर देन पेट्रोल है, इट कैनॉट बी साइफन्ड, और ये कोशिश करता है कि जो सल्फर का प्रोडक्शन है वो कम हो जाएगा, ठीक है। Air pollution and prevention act 1981 में नॉइज इसमें ऐड हो गया था 1987 में। 150 डेसिबल से ज्यादा का साउंड दिक्कत होता है, ठीक है। दूसरा के वाटर पॉल्यूशन 1974 में आया था, याद रखिएगा 0.1 परसेंटेज इंप्योरिटी आ जाता है तो वाटर अनफिट हो जाता है ह्यूमन यूज के लिए, ठीक है। डोमेस्टिक सीवेज इसमें बहुत ज्यादा करता है, तो जहां भी ऑर्गेनिक वेस्ट ज्यादा है वहां बीओडी ज्यादा होगा, डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होगा, तो जितना बीओडी ज्यादा उतना पॉल्यूटेड वाटर है, ठीक है। केस स्टडी किए थे इंटीग्रेटेड वेस्ट वाटर प्लांट का, क्या तुम्हारा फ्रेंड्स ऑफ अरकाटा मार्श। तो अरकाटा में क्या किया गया, उन्होंने पहले स्टेज पे पहले सफाई किया, दूसरे स्टेज पे सेडिमेंटेशन, फिल्ट्रेशन और क्लोरीन ट्रीटमेंट किया। After this they use a six connected inter connected marsh को यूज किया, वहां पे अप्रोप्रिएट फंगाई दिया जो डिजॉल्व मिनरल्स को एब्जॉर्ब कर लेता था, एंड अब वहां पे एक अलग ecosystem बन गया पूरा, ठीक है, जिसको प्रोटेक्ट करते हैं फ्रेंड्स ऑफ अरकाटा मार्श, ठीक है।
दूसरा इकोसैन टॉयलेट। इकोसैन टॉयलेट क्या हुआ कि केरला वेरला में यूज करते हैं, तो वहां पे क्या होता है, डायरेक्टली सीवेज में नहीं जा रहा है, तो क्या करते हैं, दो डब्बा बनाते हैं, एक में पॉटी करते हैं, दूसरे में करते हैं। पहला वाला जब सूख जाता है तो उसको उसकी तरह यूज कर लेते हैं, क्या कहते हैं उसको, फर्टिलाइजर की तरह यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो इकोसैन टॉयलेट यूज करते हैं, ठीक। बायोमैग्निफिकेशन क्या होता है कि अगर मान लो कोई चीज है जो जैसे डीडीटी है, अब डीडीटी क्या होता है कि पचता नहीं है, तो धीरे धीरे जैसे जैसे उस पर ऊपर जाता जाएगा तो इसका बायोमैग्निफिकेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये बर्ड में थिनिंग ऑफ एक्शल करता है, जिसके कारण बर्ड population कम होता जा रहा है, ठीक। यूट्रोफिकेशन अगेन यही बढ़ गया तो यूट्रोफिकेशन कहते हैं। न्यूट्रिएंट इनरिचमेंट या natural ageing of lake is called eutrophication. क्यों? क्योंकि न्यूट्रिएंट बढ़ जा रहा है। न्यूट्रिएंट बढ़ेगा तो क्या होगा, धीरे धीरे लेक शैलो हो जाएगा, लेक गर्म हो जाएगा, उस पर ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा बढ़ने लगेगा, उस पर प्लांट लाइफ या वेजिटेशन ग्रो करने लगेगा और धीरे धीरे लोग लेक मर जाएगा, ठीक है। ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से कल्चरल यूट्रोफिकेशन या एक्सेलरेटेड यूट्रोफिकेशन होता है, ठीक है। सॉलिड वेस्ट को क्या करते हैं हम, गड्ढे खोद के डाल देते हैं या ओपन डंप्स में डाल देते हैं, तो दोनों केस में खराब होता है। हॉस्पिटल वेस्ट को हम बर्न करके इंसिनरेटर की तरह निकाल देते हैं, ठीक है। केस स्टडी प्लास्टिक वेस्ट के लिए अहमद खान, ठीक है, क्या किया था, पॉलीब्लेंड बनाया था। पॉलीब्लेंड रेट का रोड का ड्यूरेबिलिटी बढ़ा देता है, ठीक है। ई वेस्ट के लिए हम क्या करते हैं, ई वेस्ट को अच्छे से सेग्रीगेट करते हैं और उसको प्रॉपरली बरी करते हैं यूजिंग लैंड फील्ड्स, या उसको रिसाइकल कर लेते हैं, ठीक है। रेडियो एक्टिव वेस्ट के लिए एक्सीडेंटल लीकेज हुआ था थ्री माइल आइलैंड और चेरनोबिल आइलैंड में, हम क्या करते हैं 500 मीटर नीचे गाड़ के उसको रखते हैं, 500 मीटर नीचे गाड़ के रखते हैं ताकि रेडियो एक्टिव वेस्ट ना निकले बाहर, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग का केस स्टडी किया था रमेश चंद डागर, तो वहां पे क्या हुआ कि कुछ भी यूज नहीं किया उन्होंने, ऑर्गेनिक फार्मिंग किया, एग्रीकल्चर, बी कीपिंग, कंपोस्टिंग वगैरह, डेयरी फार्म मैनेजमेंट वगैरह सब यूज किया, ठीक है। क्या इनका क्लब है, हरियाणा किसान वेलफेयर क्लब, जिसमें 5000 से ज्यादा मेंबर्स हैं, ठीक है। Green house effect, green house effect क्या होता है भैया, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बढ़ रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बढ़ रहा है तो जिसकी वजह से कुछ सनलाइट ट्रैप हो जाता है, सनलाइट बाहर नहीं निकल पाता, जिसके कारण टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस है। अब क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा हो गया, तो ग्रीन हाउस गैसेस में कार्बन डाइऑक्साइड 60%, मीथेन 20%, 14% सीएफसी और 6% N2O, ठीक है। अब क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बढ़ रहा है, तो कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बढ़ रहा है तो क्या हुआ, अर्थ का टेम्परेचर बढ़ गया, तो अर्थ का टेम्परेचर बढ़ा तो इसकी वजह से क्या होता है, ऑड क्लाइमेटिक कंडीशन होता है, जिसको हम कहते हैं एल नीनो इफेक्ट, जिसके कारण melting of polar ice cap हो रहा है, जिसके कारण फ्लड और सुनामी आ रहा है, ठीक है।
तो ग्लोबल वार्मिंग में देखो एल नीनो इफेक्ट हो गया, ठीक है। फिर आ गया ओजोन डिप्लीशन। क्या होता है, ओजोन लेयर तुम्हारा स्ट्रेटोस्फीयर में गुड ओजोन है और ट्रोपोस्फीयर में बैड ओजोन है। ट्रोपोस्फीयर वाला ओजोन ग्रीन हाउस गैस की तरह काम करता है, ठीक है। ओजोन के थिकनेस को हम मेजर करते हैं डॉब्सन यूनिट से, ठीक है। अब क्या होता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन ओजोन को डिप्लीट करता है, जिसके कारण क्या होता है, यूवीबी रेट आ जाता है। It can cause snow blindness, cataract and permanent damage to cornea, ठीक है। तो हमने क्या किया था इसके लिए, कंट्रोल करने के लिए ozone depleting substances Montreal protocol किया गया था, जो ओजोन डिप्लीशन को रोका गया, ठीक है। इम्प्रॉपर यूटिलाइजेशन से डेजर्टिफिकेशन और सॉइल इरोजन होता है। डिफॉरेस्टेशन से क्या होता है भैया, कहां कहां डिफॉरेस्टेशन हो रहा था, झूम कल्टीवेशन। झूम कल्टीवेशन में क्या करते थे हम, झूम कल्टीवेशन में कहीं काटे, स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन, ठीक है। दूसरा, नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी कहता है कि 33% फॉरेस्ट एरिया होना चाहिए प्लेन्स में और 67% फॉरेस्ट एरिया होना चाहिए हिल्स में, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन से कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन बढ़ गया, लॉस ऑफ biodiversity हो रहा है, अब रिफॉरेस्टेशन किया जा रहा है। फॉरेस्टेशन को कंजर्व करने के लिए पहले आया अमृता देवी वैष्णोई 1731, बेचारी मर गई थी, किंग ऑफ जोधपुर ने उसको मार दिया था 1731, ठीक है। 1974 में Chipko movement of Garhwal Himalayas started in which local women show enormous bravery, तो ये चिपको मूवमेंट हो गया, ठीक है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1980 में ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट किया, जेएफएम, जेएफएम का किया ज्वाइंट फॉरेस्ट मैनेजमेंट, जो हेल्प किया सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए, ठीक है, जो हेल्प किया सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए फॉरेस्ट डेवलपमेंट में, ठीक है। चलो, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? चलो ग्रेट, तो हमने ड एंड कर लिया। ताली बजा लो अपने लिए एक बार। Good job, good job, good job, मजा आ गया है ना। Telegram T dot M E slash anand mani zero zero one, notes को आप जाओ अभी इसका तुरंत अभी भेजना है, ठीक है। टेलीग्राम पे इसके नोट्स भेजना है अभी तुरंत, ठीक है। पढ़ो, कल चिल मोड पे रहना है, ठीक है। कल नहीं पढ़ना है कुछ भी ज्यादा, कल ज्यादा पढ़ोगे तो पागल हो जाओगे। एकदम चिल मोड पे रहना है, कुछ नहीं, क्या करें क्या ना करें ये कैसी मुश्किल है, है ना। एकदम चिल मोड पे रहना है, ठीक है। All the best guys, I hope you enjoyed this year with me, है ना। हमारा लास्ट क्लास है, मजा आया, अच्छी क्लासेस की हमने, अच्छे सेशंस लिए, अच्छे मैराथन्स लिए, अच्छे क्वेश्चंस किए। अब बस अच्छा रिजल्ट का इंतजार है, राइट। कमेंट सेक्शन में अपना प्यार जरूर बताना, कैसा लगा आपको हमारे साथ का सफर, ठीक है। कल भी मैं तुमसे थोड़ी बहुत बात करूंगा, कोई पढ़ाऊंगा नहीं, ऐसे टाइम पास वीडियो हम लोग कुछ करेंगे, थोड़ा एंटरटेन करेंगे आपको, ताकि आप फ्रस्ट्रेटेड ना रहे। जाओ एग्जाम दो, you will do amazingly well, ठीक है। All the best, take care, bye bye and have a great day. I love you all, bye bye, take care and have a great.